Hello everyone, myself Naveen Agarwal and I am your chemistry tutor. तो बच्चों, Gurukripa के डिजिटल पोर्टल में आप लोगों का स्वागत है। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि NEET पास में ही है और Gurukripa अपने बच्चों का साथ लास्ट टाइम तक नहीं छोड़ता है। अभी इस टाइम पर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस होगा और जनरली जो बच्चों को टेंशन होती है इस वक्त कि सर पता नहीं पेपर कैसा आएगा और सर जो पेपर आएगा उसमें हम लोगों को सारी चीज़ें याद रहेंगी या नहीं रहेंगी, तो इसी सेल्फ डाउट के चक्कर में बच्चे बहुत ज़्यादा टेंशन ले लेते हैं। तो बच्चों आज का ये सेशन आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा Important होने वाला है, क्योंकि इस सेशन में हम लोग Physical Chemistry के सारे जितने भी चैप्टर्स हैं उनके Important Point और सारे फॉर्मूलाज हम लोग रिवाइज करने वाले हैं। तो इस वीडियो को आप लोग अच्छे से लास्ट तक देखें ताकि एग्जाम से पहले आप लोग सारे फॉर्मूला रिवाइज कर लें और एग्जाम देते वक्त आप लोगों को ये टेंशन ना हो कि हम लोग फॉर्मूला भूलेंगे या नहीं भूलेंगे, और एक अच्छा सा आप लोग रिजल्ट लेकर आए। तो बच्चों हम लोग Physical Chemistry का पहला चैप्टर हम लोग यहाँ पर लेते हैं, some basic concept of chemistry. तो इसमें सबसे पहला फॉर्मूला आप लोगों को दिया हुआ है रिलेटिव एटॉमिक मास का। तो रिलेटिव एटॉमिक मास अगर किसी का निकालना है तो किस तरीके से निकालेंगे बेटा, जिस भी एलिमेंट का निकालना है उसके एक एटम के मास को तो रखेंगे बेटा ऊपर, upon one twelfth into mass of one carbon atom. Next अगर हम लोग बात करते हैं बेटा किसकी, मोल की। तो अगर मोल की बात करें तो तीन फॉर्मूलाज बेटा मोल के जनरली होते हैं। तो फर्स्ट फॉर्म, फॉर्मूले में मोल में अगर आपको बेटा वेट दिया हो तो वेट में अगर मैं किसका डिवाइड कर दूं बेटा, एटॉमिक वेट या मोलर वेट का, है ना, तो मोल आ जाएंगे। सेकंड, अगर आपको वॉल्यूम दिया हो किसी गैस का एसटीपी पर, तो volume of gas at STP में किसका डिवाइड कर दूं बेटा, 22.4 लीटर का, जैसे ये वाला फॉर्मूला दिया हुआ है, तो मोल आ जाएंगे। और अगर आपको नंबर ऑफ पार्टिकल दिए हुए हैं, नंबर ऑफ पार्टिकल, तो नंबर ऑफ पार्टिकल में बेटा किसका डिवाइड कर दो, एनए का। नंबर ऑफ पार्टिकल दिए हुए हैं तो किसका डिवाइड कर दो बेटा, एनए का, तो क्या आ जाएंगे, मोल। जैसे ये थर्ड फॉर्मूला आप लोगों को दिया हुआ है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं बेटा वेपर डेंसिटी की। वेपर डेंसिटी क्या होता है बेटा, किसी भी गैस की डेंसिटी किसके रेस्पेक्ट में, हाइड्रोजन के रेस्पेक्ट में, है ना। तो यहां पर आ गया vapour density equal to density of gas upon density of hydrogen. और डेंसिटी क्या होता है बेटा, पीएम बाई आरटी, तो वो रखकर हम लोगों ने सोल्व किया तो वेपर डेंसिटी आ गया molar mass of gas upon two. तो मोलर मास ऑफ गैस निकालना है तो वो कितना हो गया बेटा, टू इंटू वेपर डेंसिटी। जैसे मैंने बोला कि अगर आपके पास कोई गैस है उसकी वेपर डेंसिटी बेटा मान लीजिए फोर्टी है, उसका मोलर मास बताना है तो वो कितना हो जाएगा एटी। जो वेपर डेंसिटी गिवन है उसको टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो आपके पास क्या आ जाएगा बेटा, molar mass of gas. Next हम लोग कंसंट्रेशन टर्म की अगर मैं बात करता हूं तो सबसे पहला कंसंट्रेशन टर्म है बेटा मोलैरिटी, जिसे हम लोग कैपिटल एम से डिनोट करते हैं। और मोलैरिटी क्या होता है बेटा, मोलैरिटी होता है number of mole of solute present in one litre of solution. Number of mole of solute present in one litre of solution. तो मोल को कैसे लिखते हैं बेटा, मोल लिखते हैं वेट अपॉन मोलर वेट।
और वन लीटर ऑफ Solution में प्रेजेंट है तो V one upon litre. Clear है? और अगर आपको एम एल में निकालना है तो एम एल में आप लोग किस तरीके से निकाल सकते हैं बेटा, थाउजेंड से मल्टीप्लाई करके निकाल सकते हैं। नॉर्मेलिटी की अगर मैं बात करता हूं तो नॉर्मेलिटी क्या होता है बेटा, number of gram equivalent present in one litre of solution. तो यहां पर मैंने लिखा है number of gram equivalent upon volume solution in litre. तो ये क्या कर सकते हैं बेटा, W by E, number of gram equivalent क्या होता है बेटा, डब्ल्यू बाई ई है ना, इनटू क्या हो जाएगा वन अपॉन वी किसमें बेटा, लीटर में। और अगर एम एल में दिया हो तो थाउजेंड से क्या हो जाएगा बेटा, मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो नॉर्मेलिटी और मोलैलिटी बेटा एक लीटर Solution में डिफाइन होती है ना। नेक्स्ट आता है मोलैलिटी। मोलैलिटी क्या होता है बेटा, number of mole of solute present in one kilogram of solvent. ये एक किलोग्राम सॉल्वेंट में डिफाइन होती है ना। तो फॉर्मूला यहां पर आप लोगों को दिख ही रहा है, तो यहां पर हम लोग बना दें weight upon molar weight into one upon weight of solvent, किसमें बेटा, किलोग्राम में कर सकते हैं। और ग्राम में अगर आपको दिया हो तो थाउजेंड से क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। नेक्स्ट अगर हम लोग चलते हैं बेटा मोल फ्रैक्शन पर, तो अगर आपको मोल फ्रैक्शन निकालना है तो बेटा जिसका भी मोल फ्रैक्शन निकालना है, जिसका भी मोल फ्रैक्शन निकालना है, मान लीजिए मुझे सॉल्यूट का मोल फ्रैक्शन निकालना है, मान लीजिए मुझे किसका मोल फ्रैक्शन निकालना है बेटा, सॉल्यूट का, ठीक है। तो सॉल्यूट का मोल फ्रैक्शन अगर निकालना है तो सॉल्यूट के मोल को ऊपर रखेंगे, अपॉन क्या कर देंगे, टोटल मोल। सॉल्वेंट का अगर मोल फ्रैक्शन निकालना है तो सॉल्वेंट के मोल को ऊपर रखेंगे, अपॉन क्या कर देंगे बेटा, टोटल मोल। तो जिसका भी मोल फ्रैक्शन निकालना होता है बेटा उसके मोल को ऊपर रखो, अपॉन क्या कर दीजिए, टोटल मोल। और टोटल मोल फ्रैक्शन का सम हमेशा कितना होता है बच्चे, वन। नेक्स्ट अगर हम लोग चलते हैं परसेंटेज टर्म पर, तो परसेंटेज टर्म तो यहाँ पर तीन है बेटा। एक सबसे पहला है percentage W by W. Percentage W by W मतलब वेट बाय वेट परसेंटेज। अब यहां पर क्या होगा बेटा, ऊपर वाला जो होता है ना वो सॉल्यूट के लिए डिफाइन होता है और नीचे वाला जो होता है वो Solution के लिए। तो W बाय W है ना, तो ऊपर क्या आ जाएगा बेटा, मास ऑफ सॉल्यूट, और नीचे क्या आ जाएगा, mass of solution into hundred. अगर W बाई we है तो ऊपर वेट है और नीचे वॉल्यूम है, ऊपर वाला सॉल्यूट के लिए और नीचे वाला Solution के लिए। तो क्या फॉर्मूला बन गया, mass of solute upon volume of solution into hundred. और थर्ड है बेटा V by V. V by V की अगर मैं बात करता हूं तो volume of solute upon volume of solution into hundred, इस तरीके से कर सकते हैं। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर आपसे पूछेगा कौन सा टेम्परेचर डिपेंडेंट है और कौन सा टेम्परेचर डिपेंडेंट नहीं है। तो जिस फॉर्मूले में वॉल्यूम टर्म आ रहा है, जैसे मोलैरिटी और नॉर्मेलिटी की अगर मैं बात करूं तो वॉल्यूम टर्म आता है तो वो टेम्परेचर डिपेंडेंट है, और मोलैलिटी और मोल फ्रैक्शन की बात करूं तो इसमें वॉल्यूम टर्म नहीं आ रहा बेटा, तो ये टेम्परेचर इंडिपेंडेंट हो जाएगा ना। नेक्स्ट बात करते हैं बेटा रिलेशन की। तो नॉर्मेलिटी और मोलैरिटी में क्या रिलेशन होता है बेटा, नॉर्मेलिटी इक्वल टू होता है मोलैरिटी इंटू एन फैक्टर। इसको किस तरीके से याद कर सकते हैं बेटा, एन को याद कर लो नानी और एम को याद कर लीजिए बेटा मम्मी। नानी और मम्मी में से कौन बड़ा होता है बेटा, नानी बड़ा होता है ना, तो मम्मी को किसी चीज से मल्टीप्लाई करेंगे तो नानी आ जाएगी। तो normality equal to molarity into N factor. Clear है। अब यहां पर एक रिलेशन दिया हुआ है बेटा मोलैलिटी एंड मोल फ्रैक्शन में, मोलैलिटी एंड मोल फ्रैक्शन में। तो मोलैलिटी इक्वल टू होता है बेटा X two into thousand upon X one into M one. बेटा ये सिंबल क्या है वो मैंने यहां पर नीचे दिए हुए हैं। एक्स टू है बेटा Mole fraction of solute into thousand upon क्या आ गया, mole fraction of solvent into molar mass of solvent. इसी तरीके से एक रिलेशन दिया बेटा स्मॉल एम कैपिटल एम और डेंसिटी में, है ना। स्मॉल एम मोलैलिटी हो गया, तो मोलैलिटी इक्वल टू क्या हो गया, molarity into thousand, capital M into thousand upon thousand into D density हो गया, minus M M two. M क्या है बेटा, मोलैरिटी, और एम टू क्या है, molar mass of solute. Next अगर हम लोग बात करते हैं बेटा इक्विवेलेंट वेट की, तो इक्विवेलेंट वेट की बात करते हैं तो इक्विवेलेंट वेट क्या होता है बेटा, अगर एटम है तो एटॉमिक वेट ले लो और मॉलिक्यूल है तो मोलर वेट ले लो। तो एटॉमिक वेट या मोलर वेट जो भी है वो ऊपर लिखें, अपॉन क्या कर दे बेटा, वैलेंसी फैक्टर। अब सर ये वैलेंसी फैक्टर क्या होता है वो मैं आप लोगों को आगे बताता हूँ, है ना। तो अगर हम लोग बात करते हैं या फिर हम लोग यहाँ पर डिस्कस करते हैं, जैसे अगर मैं बात करता हूँ H two S O four की, है ना, तो बेटा H two S O four आपको पता है एक एसिड है। अब एसिड ये कितना एच प्लस दे रहा है बेटा, दो एच प्लस दे रहा है, तो जितने एच प्लस दे रहा है ना बेटा उसका वो वैलेंसी फैक्टर है। तो एसिड का वैलेंसी फैक्टर क्या होता है, जितने एच प्लस वो डोनेट कर रहा है। तो अगर मुझे H two S O four का इक्विवेलेंट वेट निकालना है तो किस तरीके से निकालूंगा, इसका मोलर वेट कितना होता है बेटा 98 अपॉन वैलेंसी फैक्टर कितना हो गया 2, तो equivalent weight of H two S O four आ गया बेटा 49। इसी तरीके से अगर आप लोगों के पास बेस है, मान लीजिए आपके पास एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड है बेटा, क्या है, एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड, तो बेस का वैलेंसी फैक्टर क्या होता है बेटा, जितने ये O H minus ion donate करता है, कितने देगा बेटा, 3। तो अगर मैं इसका इक्विवेलेंट वेट लिखूं तो क्या आ जाएगा, जो भी इसका मोलिकुलर वेट होगा उसमें किसका डिवाइड हो जाएगा बेटा, वैलेंसी फैक्टर कितना हो गया 3। अगर मैं सोल्ट लेता हूं, सोल्ट मान लीजिए मैंने M G C L two ले लिया, तो एम जी पर प्लस टू है ना, तो एक मैग्नीशियम दो इलेक्ट्रॉन निकाल रहा है यहाँ पर, तो दोनों इलेक्ट्रॉन कौन ले लेगा, दोनों क्लोरीन। कितने इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर हो बेटा, दो इलेक्ट्रॉन का। तो यहाँ पर वैलेंसी फैक्टर क्या आ गया बेटा, 2। तो यहाँ पर इक्विवेलेंट वेट आ गया मोलिकुलर वेट अपॉन 2। और अगर आपके पास आयन है, आयन मान लीजिए आपके पास ए एल प्लस थ्री है, तो इस पर कितना चार्ज आ रहा है, 3 चार्ज आ रहा है, तो जो आयन पर चार्ज आ रहा है वही उसका क्या हो जाएगा, वैलेंसी फैक्टर। तो equivalent weight of A L plus three कितना हो गया बेटा, इसका एटॉमिक वेट एटम है ना 27 अपॉन 3 कितना आ गया 9। तो एसिड के लिए जितने H plus दे रहे हैं वो वैलेंसी फैक्टर है, बेस के लिए जितने OH माइनस दे रहे हैं, सोल्ट के लिए जितने इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो रहे हैं, आयन के लिए, आयन के लिए हो गया बेटा जो भी चार्ज आ रहा है ना। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं equivalent weight equal to atomic weight upon valency factor. Acid या बेस का दिया हुआ equivalent weight equal to molar weight upon, acid के लिए बेसिसिटी आ जाएगा और बेस के लिए क्या आ जाता है, एसिडिटी आ जाता है ना। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं ऑक्सीडाइजिंग या फिर रिड्यूसिंग रिएक्शन, अगर आपको कोई दी हुई है ऑक्सीडेशन की रिडक्शन की रिएक्शन, तो इक्विवेलेंट वेट कैसे निकलता है बेटा, मॉलिक्यूलर वेट जो भी है upon number of mole of electron gained और लॉस्ट। जैसे अगर मैं के एम एन ओ फोर की बात करता हूँ तो के एम एन ओ फोर आपको पता है बेटा एसिडिक मीडियम में प्लस सेवन से प्लस टू में जाता है, प्लस सेवन से प्लस टू में, तो कितने इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर हुआ यहाँ पर, प्लस सेवन से प्लस टू जा रहा है, मतलब क्या हो रहा है बेटा, रिडक्शन हो रहा है। कितने इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर हो रहा है, 5 इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर हो रहा है। तो के एम एन ओ फोर का अगर मैं इक्विवेलेंट वेट पूछता हूँ तो जो भी उसका मोलर वेट होगा अपॉन कितना आ जाएगा बेटा 5, क्योंकि 5 इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर हुआ है। तो ऑक्सीडेशन रिडक्शन रिएक्शन में क्या होगा बेटा, जितने इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर हो रहा है। तो यहाँ पर यही सब कुछ हम लोगों ने अभी डिस्कस किया है, तो आप लोग कर सकते हैं। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं वैलेंसी फैक्टर, जो अभी आप लोगों को पढ़ाया है।
एसिड के लिए जितने H प्लस डोनेट होंगे और बेस के लिए जितने OH माइनस आयन डोनेट होंगे। नेक्स्ट आता है बेटा इक्विवेलेंस पॉइंट। इक्विवेलेंस पॉइंट क्या होता है, जहां पर रिएक्शन क्या हो जाती है, कंप्लीट। जैसे अगर मैं एसिड बेस रिएक्शन की बात करूं तो जहां पर एसिड के ग्राम इक्विवेलेंट और बेस के ग्राम इक्विवेलेंट क्या हो गया बेटा, इक्वल, तो कंप्लीटली न्यूट्रलाइजेशन हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, तो वहां पर क्या आ गया बेटा, इक्विवेलेंस पॉइंट। तो जहां पर एसिड के ग्राम इक्विवेलेंट और बेस के ग्राम इक्विवेलेंट क्या हो जाएंगे बेटा, इक्वल, उसे हम लोग क्या बोल देंगे बेटा, इक्विवेलेंस पॉइंट। कोई रिडॉक्स रिएक्शन करा रहे हैं या फिर हम लोग कह सकते हैं किसी भी रिएक्शन में ग्राम इक्विवेलेंट क्या होते हैं बेटा, इक्वल होते हैं। किस तरीके से मैं आप लोगों को यहाँ पर बताता हूँ। तो यहाँ पर एक और टॉपिक हम लोगों के पास है, number of equivalents. Number of equivalents के बेटा तीन फॉर्मूले यहाँ पर लिखे हैं। सबसे पहला फॉर्मूला मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है W by E, W by E weight upon equivalent weight. Second लिखा है बेटा मोल इनटू वैलेंसी फैक्टर, यहाँ पर मैं सारे एक साथ लिख देता हूँ बेटा। या तो होता है W by E, number of gram equivalent की बात कर रहे हैं, या फिर होता है मोल इनटू एन फैक्टर या वैलेंसी फैक्टर, या फिर हम लोग बोल सकते हैं बेटा एन इंटू वी। वॉल्यूम किस में होना चाहिए बेटा, लीटर में, है ना। तीन फॉर्मूले, W by E, mole into N factor या फिर एन इंटू वी, ये होता है बेटा नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट, है ना। और जहां पर रिएक्शन कंप्लीट होगी वहां पर ग्राम इक्विवेलेंट क्या हो जाएंगे बेटा, इक्वल हो जाएंगे। तो N one V one equal to क्या कर दोगे, एन टू वी टू। और यहाँ पर देखो, यहाँ पर नॉर्मलिटी को क्या लिख सकता हूँ बेटा, molarity into N factor. N two को भी यहाँ पर क्या लिख सकता हूँ, मोलरिटी इंटू एन फैक्टर। इस तरीके से आप लोग कर सकते हैं। जैसे अगर मैं आप लोगों को मान लीजिए एक रिएक्शन देता हूँ, के एम एन ओ फोर की रिएक्शन मान लीजिए मैं आप लोगों को कराता हूँ एफ ई प्लस टू के साथ, ठीक है। ये क्या बना रहा है बेटा, एसिडिक मीडियम में मान लीजिए रिएक्शन मैंने कराया, तो यहाँ पर एम एन प्लस टू गया और इसको ऑक्सीडाइज कर देगा, क्योंकि K M N O four oxidising agent है, तो एफ ई प्लस टू किस में ऑक्सीडाइज हो जाएगा, एफ ई प्लस थ्री में। तो अगर मैं के एम एन ओ फोर की बात करता हूँ बेटा, तो के एम एन ओ फोर का अगर यहाँ पर देखते हैं तो K M N O four plus seven से प्लस टू में जा रहा है, तो यहाँ पर वैलेंसी फैक्टर आ गया बेटा के एम एन ओ फोर का कितना, फाइव। और एफ ई प्लस टू की बात करता हूँ तो प्लस थ्री में जा रहा है, यहाँ पर वैलेंसी फैक्टर कितना आ गया बेटा, वन। तो यहाँ पर इस रिएक्शन में अगर मैं बात करता हूं तो जितने ग्राम इक्विवेलेंट के एम एन ओ फोर के होंगे उतने ही ग्राम इक्विवेलेंट किसके रिएक्ट करेंगे बेटा, एफ ई प्लस टू के। तो इक्विवेलेंस पॉइंट पर क्या होगा, एन वन वी वन बराबर एन टू वी टू। यहाँ पर एन वन वी वन किसका है बेटा, के एम एन ओ फोर का, और एन टू वी टू यहाँ पर किसका है बेटा, एफ ई प्लस टू का है ना ग्राम इक्विवेलेंट। अब नॉर्मेलिटी क्या होती है, मोलरिटी इंटू एन फैक्टर, तो के एम एन ओ फोर का एन फैक्टर कितना है, five into molarity into V one. इसका कितना है बेटा, एफ ई का वन, तो one into M two into V two, तो ये आ गया फॉर्मूला। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करते हैं बेटा वॉल्यूम स्ट्रेंथ, तो वॉल्यूम स्ट्रेंथ बेटा ओनली डिफाइन होती है H two O two solution के लिए, है ना। इसका क्या मतलब होता है, जैसे मैंने यहां पर दिया हुआ है twenty V H two O two, तो twenty V H two O two का मतलब होता है कि बेटा अगर आप लोग एक litre H two O two solution ले रहे हैं ना, तो वो आपको ट्वेंटी लीटर क्या देगा बेटा, ऑक्सीजन, किस पर, एस टी पी पर। अगर आपके पास वॉल्यूम स्ट्रेंथ है और आप लोग नॉर्मेलिटी और मोलैरिटी निकालना चाहते हैं, तो नॉर्मेलिटी निकालने का फॉर्मूला होता है बेटा वॉल्यूम स्ट्रेंथ अपॉन 5.6, और मोलैरिटी निकालने का फॉर्मूला होता है बेटा वॉल्यूम स्ट्रेंथ अपॉन 11.2। जैसे यहाँ पर वॉल्यूम स्ट्रेंथ 20 दिया हुआ था, तो नॉर्मेलिटी आ जाएगा बेटा 20 अपॉन 5.6 और मोलैरिटी आ जाएगा बेटा 20 अपॉन 11.2।
नेक्स्ट हम लोग बात कर रहे हैं बेटा isotopic method, average atomic mass. जैसे मैंने अगर मान लीजिए आपके पास क्लोरीन है, है ना, तो मैंने आपको क्लोरीन दिया बेटा seventeen C L thirty five, दो आइसोटोप होते हैं, एक थर्टी फाइव वाला और एक कौन सा वाला होता है बेटा थर्टी सेवन वाला। क्लियर है। मैंने कहा कि इसका परसेंटेज अबेंडेंस मान लीजिए कितना परसेंट है, सेवेंटी फाइव परसेंट, और इसका नेचर में परसेंटेज अबेंडेंस है मान लीजिए बेटा ट्वेंटी फाइव परसेंट। अब मैंने कहा कि क्लोरीन का एवरेज एटॉमिक वेट बताएं, तो एवरेज एटॉमिक वेट निकालने का फॉर्मूला क्या होता है बेटा, जो भी आपका मास है ना आइसोटोप का, उसको उसके परसेंटेज अबेंडेंस से मल्टीप्लाई करते थे। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा thirty five into seventy five plus कर दें, यहाँ पर मास कितना है थर्टी सेवन और अबंडेंस कितना है ट्वेंटी फाइव, तो thirty seven into twenty five upon total कितना है बेटा हंड्रेड, तो इसको सोल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा बेटा थर्टी फाइव पॉइंट फाइव। तो इस तरीके से एवरेज एटॉमिक मास आ गया। तो यहाँ पर एवरेज एटॉमिक मास निकालने का तरीका क्या है बेटा, जो भी मास है उसको अबंडेंस से मल्टीप्लाई कीजिए, plus A two X two plus और भी अगर आइसोटोप है तो A three X three upon total कितना हो जाएगा हंड्रेड। नेक्स्ट आता है बेटा ड्यूलोंग एंड पेटिट लो। ये किसके लिए एप्लीकेबल है बेटा, केवल सॉलिड के लिए। तो इन्होंने क्या कहा कि अगर आपके पास कोई सॉलिड है उसके ग्राम एटॉमिक मास को अगर उसकी स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी से मल्टीप्लाई किया जाए तो वो ऑलमोस्ट कितना आता है बेटा सिक्स पॉइंट फोर, ऑलमोस्ट कितना आता है सिक्स पॉइंट फोर। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें मेटल क्लोराइड के वैलेंसी फैक्टर की, तो मान लीजिए मेटल क्लोराइड मैंने यहाँ पर ले लिया बेटा एम सी एल एक्स, है ना, कोई मेटल क्लोराइड ले लिया। तो वैलेंसी फैक्टर अगर आपको निकालना है तो कैसे निकालेंगे बेटा, molecular weight upon equivalent weight, molecular weight upon equivalent weight. तो अगर मुझे इस मेटल क्लोराइड का एन फैक्टर निकालना है, वैलेंसी फैक्टर निकालना है, तो यहाँ पर क्या होगा, इसका मॉलिक्यूलर वेट जो होगा वो ऊपर लिख दें आप लोग, अपॉन क्या हो जाएगा इक्विवेलेंट वेट। इक्विवेलेंट वेट किसका बेटा, मेटल का प्लस क्लोराइड का। क्लोराइड का कितना होता है बेटा थर्टी फाइव पॉइंट फाइव। तो ये मेटल क्लोराइड का क्या आ गया बेटा, वैलेंसी फैक्टर। अब मान लीजिए इस मेटल क्लोराइड में जो मेटल है उसका एटॉमिक वेट निकालना है, तो एटॉमिक वेट निकालने के लिए क्या करेंगे, जो भी इक्विवेलेंट वेट होगा मेटल का, इक्विवेलेंट वेट होगा मेटल का, उसको इस वैलेंसी फैक्टर से क्या कर दें, मल्टीप्लाई। ये जो इक्विवेलेंट वेट है बेटा ये किसका है, मेटल का है। क्लियर। तो यहां पर अपना एक चैप्टर क्या होता है बेटा, कंप्लीट। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं बेटा किसकी, Structure of Atom की। तो अगर मैं प्लांक की बात करूं तो प्लांक ने क्या बोला था बेटा कि जो एनर्जी है वो क्या होती है, ई इक्वल टू होता है बेटा कितना, एच न्यू, या फिर इसे हम लोग बोल सकते हैं एच सी बाय लैम्डा। यहाँ पर जो एच होता है वो प्लांक कांस्टेंट होता है और उसका वैल्यू कितना होता है बेटा six point six two into ten की power minus thirty four, six point six two into ten की पावर माइनस थर्टी फोर। अगर आपके पास एन नंबर ऑफ फोटोन आ रहे हैं तो ई इक्वल टू क्या बन जाएगा बेटा, एन एच न्यू, या फिर बन जाएगा N H C by lambda. Next हम लोग चलते हैं बेटा बोहर मॉडल पर। अगर मैं बोहर मॉडल की बात करता हूं तो बोहर ने क्या बताया था कि जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो सर्कुलर ऑर्बिट में क्या कर रहे हैं बेटा, रिवॉल्व कर रहे हैं, और जितना अंदर की तरफ अट्रैक्शन फोर्स लग रहा है उतना ही बाहर की तरफ क्या लग रहा है बेटा, एक फोर्स लग रहा है जो उसकी वेलोसिटी की वजह से लगता है। तो सेंट्रीपीटल और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या हो जाते हैं बेटा, बराबर हो जाते हैं।
नेक्स्ट उन्होंने बताया कि जो एंगुलर मोमेंटम ऑफ इलेक्ट्रॉन है वो इंटीग्रल मल्टीपल होता है किसका, एच अपॉन टू पाई का। तो यहाँ पर एम वी आर क्या आ गया बेटा, जो एंगुलर मोमेंटम होता है एम वी आर वो एच अपॉन टू पाई का क्या है बेटा, इंटीग्रल मल्टीपल, मतलब एन की वैल्यू हमेशा एक इंटीजर नंबर होगी, वन टू थ्री फोर इस तरीके से। इनको यूज कर कर बेटा उन्होंने कुछ फॉर्मूलाज निकाले जो आपको पता होना चाहिए। तो सबसे पहले जो रेडियस था ऑर्बिट का वो किस तरीके से निकाला, zero point five two nine into N square by Z angstrom, R equal to zero point five two nine into N square by Z angstrom. अगर वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन पूछूं पर्टिकुलर ऑर्बिट में तो वो कितना हो जाएगा, two point one eight into ten की power eight Z by N centimetre per second. अगर इसे मीटर पर सेकंड में लिखना है तो क्या लिख सकते हो, two point one eight into ten की power eight Z by N metre per second. और अगर मैं एनर्जी पूछूं तो एनर्जी का फॉर्मूला होता है बेटा minus thirteen point six into Z square by N square electron volt per atom. बेटा ये एक एटम की एनर्जी है ना, अगर आपसे पूछ रहे एक मोल की बताइए तो इंटू क्या कर देंगे आप लोग, एन, इंटू एन ए कर देंगे ना एक मोल के लिए। नेक्स्ट फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की अगर मैं बात करता हूं तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट आप लोग कर सकते हैं। क्या था बेटा फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, कि आपके पास एक इलेक्ट्रॉन है, इसको आप लोगों को क्या करना है बेटा, फोटो मतलब फोटोन आ रहा है, इलेक्ट्रॉन मतलब इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, जिससे इलेक्ट्रिसिटी आपको मिल रही है। तो इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए मान लीजिए आपको एच न्यू नोड एनर्जी चाहिए, जिसे वर्क फंक्शन भी बोलते हैं, और मान लीजिए कितनी एनर्जी का फोटोन आ रहा है बेटा, एच न्यू। मान लीजिए सेवन इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी का फोटोन आया, फाइव इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी इसको निकालने में चली गई, तो सेवन का आ रहा है, पांच निकालने में चली गई, तो दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट कहाँ गई, दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट की काइनेटिक एनर्जी से भागेगा। तो हुआ क्या है यहाँ पर, सेवन इलेक्ट्रॉन वोल्ट का फोटोन आया, पांच इलेक्ट्रॉन वोल्ट निकालने में चला गया वर्क फंक्शन में, और दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट से ये काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो गए, इलेक्ट्रॉन वोल्ट सॉरी। तो यहाँ पर क्या हो गया बेटा, एच न्यू से आया था, एच न्यू नोड निकालने में चला गया और काइनेटिक एनर्जी दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट की हो गई, तो फॉर्मूला बन गया H nu equal to H nu naught plus half M V square. Next हम लोग बात कर रहे हैं बेटा वेवलेंथ की। मान लीजिए मैंने आप लोगों को कहा कि एक इलेक्ट्रॉन है आपका फिफ्थ ऑर्बिट से और फर्स्ट ऑर्बिट में आ रहा है, फिफ्थ ऑर्बिट से कहाँ आ रहा है बेटा, फर्स्ट ऑर्बिट में, है ना। तो यहाँ पर ये एनर्जी क्या करेगा बेटा, एमिट करेगा। एनर्जी एमिट करेगा तो उसके कॉरस्पॉन्डिंग एक वेवलेंथ होगी कि नहीं होगी, बिल्कुल होगी। तो उसका फॉर्मूला क्या होता है बेटा, अगर आपको निकालना है वेवलेंथ तो one by lambda equal to होता है बेटा R Z square one upon N one का square minus one upon N two का स्क्वायर। और यहाँ पर अगर मैं आर की बात करूँ तो वो होता है बेटा one zero nine six seven eight centimetre inverse. One by R आप लोग याद कर सकते हैं नौ सौ बारह एंगस्ट्रॉम है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को अच्छे से करना है। अगर maximum number of spectral line पूछूं कि अगर मान लो फाइव से वन में आ रहा है इलेक्ट्रॉन, तो नंबर ऑफ स्पेक्ट्रल लाइन निकालने का फॉर्मूला होता है बेटा N two minus N one into N two minus N one plus one by two. जैसा अभी मैंने बोला पाँच से एक में आ रहा है इलेक्ट्रॉन, तो कितनी हो जाएंगी five minus one into five minus one plus one by two, total कितनी हो जाएंगी बेटा टेन। इतना भी करने की आपको जरूरत नहीं है अगर फॉर्मूला याद नहीं रहता है। आपको क्या करना है, फाइव से वन में आ रही है तो फाइव से वन में आ रही है तो बताइए इनका डिफरेंस निकाल लो। फाइव से वन में आ रही है कितने का डिफरेंस है, फोर का, फाइव माइनस वन फोर, और इसकी रिवर्स काउंटिंग करें फोर थ्री टू वन, टोटल कितना आ गया टेन। तो टोटल स्पेक्ट्रल लाइन कितनी आ गई बेटा टेन आ गई यहाँ पर, है ना। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं बेटा क्वांटम मैकेनिकल मॉडल पर। तो क्वांटम मैकेनिकल मॉडल में सबसे पहले हम लोग बात करें डी ब्रोगली की। तो डी ब्रोगली जो प्रिंसिपल होता है बेटा वो माइक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट के ऊपर एप्लीकेबल होता है। माइक्रो मतलब जो छोटे लेवल के होते हैं, जैसे इलेक्ट्रॉन की हम लोग बात कर रहे हैं ना, जो मैक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट होते हैं, हमारे जैसे बड़े ऑब्जेक्ट होते हैं, उस पर डी ब्रोगली प्रिंसिपल नहीं लगता है। तो लैम्डा निकालने का फॉर्मूला होता है बेटा एच अपॉन पी, या फिर एच अपॉन एम वी, या फिर H upon under root two into M into kinetic energy, या फिर H upon under root two M Q V. आराम से आप लोग फॉर्मूले को रिवाइज करते जाइए, ज़्यादा पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, पेपर अच्छा ही होगा। बस जितनी चीज़ें आप लोगों को पढ़ाई जा रही हैं उनको ट्राई करें कि अच्छे से सुनें ताकि आपको चीज़ें याद रहें, है ना। यहाँ पर एक चीज़ बेटा जो बच्चे गलती कर देते हैं या हो जाते हैं जनरली, जब भी आप लोगों का इस ये फॉर्मूला यूज करेंगे और मास रखेंगे, मास को हमेशा किलोग्राम में रखना है, ग्राम में नहीं रखना है। अगर ये फॉर्मूला यूज कर रहे हैं आप लोग तो मास को किस में यहाँ पर रखेंगे बेटा, किलोग्राम में। एच की वैल्यू आपको पता है six point six two into ten के पावर माइनस थर्टी फोर। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं बेटा हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल की। तो हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल की अगर मैं बात करूं तो इन्होंने क्या कहा था कि इलेक्ट्रॉन की एक ही टाइम पर आप लोग या तो एग्जैक्ट पोजीशन कैलकुलेट कर सकते हैं या फिर एग्जैक्ट मोमेंटम फाइंड कर सकते हैं। एक ही टाइम पर दोनों चीजें एग्जैक्ट फाइंड नहीं कर सकते हैं, और दोनों चीजें फाइंड नहीं कर सकते हैं तो आप लोग ये बता ही नहीं सकते कि इलेक्ट्रॉन किस पाथ में जा रहा है, उसका पाथ आप लोग डिफाइन ही नहीं कर सकते हैं। तो कुछ फॉर्मूला यहाँ पर थे, delta x into delta P greater than equal to H upon four pi. Delta x क्या होता है बेटा, अनसर्टेनिटी इन पोजीशन, और डेल्टा पी क्या होता है, अनसर्टेनिटी इन मोमेंटम। पी को क्या लिख सकता हूं बेटा, एम डेल्टा वी. तो यहाँ पर फॉर्मूला क्या बन जाएगा next, delta x into delta V greater than equal to H upon four pi. ये दो फॉर्मूले हैं। <coughs> कुछ फॉर्मूला जो हाइजेनबर्ग ने ही दिए, क्या बेटा, delta E into delta T greater than equal to H upon four pi भी इन्होंने नहीं दिया था, और delta theta into delta phi greater than equal to H upon four pi, ये भी इन्होंने दिया है ना। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं क्वांटम नंबर की। तो चार तरह के क्वांटम नंबर होते हैं बेटा। ये चार तरह के याद कैसे रखेंगे? अच्छा, अगर मैं बात करता हूं अगर आपसे एटम की, तो एटम में हमें पता है बेटा सबसे पहले होता है शेल। शेल के अंदर क्या होता है बेटा, सब शेल। सब शेल के अंदर क्या होता है बच्चे, ऑर्बिटल, और ऑर्बिटल के अंदर क्या होते हैं बेटा, इलेक्ट्रॉन। तो जो फर्स्ट क्वांटम नंबर होता है, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर जिसे हम लोग बोलते हैं, वो एनर्जी ऑफ शेल को बताता है, एनर्जी ऑफ शेल को। और आपको पता है प्रिंसिपल क्वांटम नंबर क्या होता है, K L M N one two three four, है ना। सेकंड क्वांटम नंबर जो होता है एजीमुथल क्वांटम नंबर, वो किसके बारे में बताएगा, सब शेल की शेप के बारे में। जैसे आप लोग पढ़कर आए हैं, एस का जो होता है वो स्फेरिकली सिमेट्रिक होता है, पी का डंबल होता है, डी का डबल डंबल होता है, एफ कॉम्प्लेक्स होती है ना। शेप ऑफ सब शेल को यहाँ पर बताएगा। जो एल होता है अगर जीरो है तो एस सब शेल है, वन है तो पी सब शेल है, टू है तो डी सब शेल है, और थ्री है तो एफ सब शेल है ना। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें बेटा किसकी, मैग्नेटिक क्वांटम नंबर को एम से रिप्रेजेंट करते हैं या फिर एम एल लिख देते हैं नीचे। मैग्नेटिक क्वांटम नंबर जो होगा वो ओरिएंटेशन ऑफ ऑर्बिटल को बताएगा बेटा, है ना, कि कहां पर, कहां, किस जगह पर आपको इलेक्ट्रॉन मिलने वाला है। ये माइनस एल से कहां तक होता है बेटा, जीरो टू प्लस एल।
और नेक्स्ट लास्ट होता है स्पिन क्वांटम नंबर, जो स्पिन को बताता है या तो प्लस वन बाई टू होगा या फिर माइनस वन बाई टू होगा, या तो स्पिन क्लॉकवाइज होगा या फिर एंटी क्लॉकवाइज होगा। अब अगर मैं बात करूं आपके पास एन नंबर ऑफ शेल है, एन नंबर ऑफ शेल है, तो सब शेल उसके अंदर भी कितने होंगे बेटा, एन। जितने शेल होंगे उतने उसके अंदर सब शेल होंगे। जो आपके ऑर्बिटल होंगे वो कितने होंगे बेटा, एन स्क्वायर, और जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो कितने होंगे बेटा, टू एन स्क्वायर। जैसे मैंने आपके पास कहा कि आपके पास फिफ्थ शेल है तो सब शेल भी कितने होंगे, फाइव, ऑर्बिटल कितने होंगे, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, और इलेक्ट्रॉन्स कितने हो जाएंगे बेटा, उसके डबल फिफ्टी। नेक्स्ट अगर हम बात करें सब शेल की, तो आपको पता है जो एल होता है एजीमुथल क्वांटम नंबर होता है, तो अगर आपको एल दिया हुआ है और आपको ऑर्बिटल निकालने हैं तो ऑर्बिटल कितने होंगे, टू एल प्लस वन। और अगर आपको इलेक्ट्रॉन निकालने हैं तो इलेक्ट्रॉन तो ऑर्बिटल के डबल होते हैं, क्योंकि आपको पता है एक ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं, तो ऑर्बिटल अगर टू एल प्लस वन है तो इलेक्ट्रॉन्स कितने हो जाएंगे बेटा, उसके डबल हो जाएंगे, two into two L plus one. Next अगर हम लोग बात करते हैं ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम की, तो ये नेक्स्ट है बेटा ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम, ऑर्बिट नहीं, ऑर्बिट एंगुलर मोमेंटम हम लोग पढ़ चुके हैं, M V R equal to N H upon two pi, वो ऑर्बिट था। अगर ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम की मैं बात करता हूं तो ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम होता है under root L into L plus one H upon two pi, under root L into L plus one H upon two pi. Next अगर हम बात करें नोड की, बेटा नोड एक वो जगह होती है जहां पर इलेक्ट्रॉन आप लोगों को नहीं मिलता है, है ना। जहां पर इलेक्ट्रॉन मिलते हैं उन्हें ऑर्बिटल बोलते हैं, और जहां इलेक्ट्रॉन नहीं मिलते उन्हें बोलते हैं नोड। तो यहां पर एक होता है रेडियल नोड। रेडियल नोड क्या होता है बेटा, N minus L minus one. Angular node क्या होता है बेटा, एल के बराबर। और टोटल नोड निकालने तो दोनों को ऐड कर दो तो कितने आ जाएंगे, एल से एल कैंसिल हो जाएगा, एन माइनस वन। यहाँ पर दो चीजें हैं बेटा, एक होता है शाई और एक होता है शाई स्क्वायर, है ना। ये क्या है बेटा, शाई। शाई क्या होता है बेटा, ये एक इलेक्ट्रॉन, ये वेव फंक्शन है जो इलेक्ट्रॉन वेव के बारे में बताता है, वेव फंक्शन। शाई होता है वेव फंक्शन, इसका कोई फिजिकल सिग्निफिकेंस नहीं है, ये लाइन याद करें, शाई का कोई फिजिकल सिग्निफिकेंस नहीं है, इसके इसलिए इसके स्क्वायर को डिफाइन किया गया। और साई स्क्वायर को हम लोग बोलते हैं बेटा प्रोबेबिलिटी डेंसिटी, जो कि क्या बताता है बेटा, probability of finding an electron at a point within atom, की एक एटम में किस पॉइंट पर आपको इलेक्ट्रॉन मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा। तो इस तरीके से आप लोग Structure of Atom कर सकते हैं। तो नेक्स्ट चैप्टर की हम लोग बात करते हैं बेटा Thermodynamics की। तो Thermodynamics की अगर हम लोग बात करते हैं तो आपको पता है बेटा प्रेशर, वॉल्यूम और टेम्परेचर जो होता है वो क्या होते हैं बेटा, स्टेट फंक्शन होते हैं, है ना। अगर मैं स्टेट या स्टेट प्रॉपर्टीज होती हैं, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी की बात करता हूँ जो मास पर डिपेंड करती हैं, और इंटेंसिव प्रॉपर्टी जो मास पर डिपेंड नहीं करती हैं। तो आप लोगों को यहाँ पर आप लोग पढ़ सकते हैं। एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी जनरली जो चैप्टर्स की हेडिंग थी, क्या क्या पढ़ा था बेटा हम लोगों ने, मोल, मास और वॉल्यूम तो ही है। इंटरनल एनर्जी पढ़ा हम लोगों ने इस चैप्टर में, एंथैल्पी पढ़ा, एंट्रोपी पढ़ा, हीट कैपेसिटी पढ़ा, गिब्स एनर्जी पढ़ा। तो इस पूरे चैप्टर में जो हेडिंग्स हम लोग पढ़कर आए हैं ना बेटा, वो सारी एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है। इंटेंसिव प्रॉपर्टी जो मास पर डिपेंड नहीं करती, जैसे टेम्परेचर हो गया, प्रेशर हो गया, विस्कोसिटी हो गया, डेंसिटी हो गया, सरफेस टेंशन हो गया, ईएमएफ ऑफ सेल और पीएच ऑफ सॉल्यूशन, ये आप लोग अच्छे से याद करें। ये कैसी है बेटा, इंटेंसिव प्रॉपर्टी।
क्लियर। अगर हम लोग हीट कैपेसिटी की बात करें तो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है। किसी भी चीज से पहले अगर मोलर लग जाए, एक मोल के लिए डिफाइन हो जाए तो वो इंटेंसिव बन जाता है। जैसे मैंने बोला मोलर हीट कैपेसिटी, तो वो इंटेंसिव बन जाएगा। वॉल्यूम कैसा है? एक्सटेंसिव। मोलर वॉल्यूम कैसा हो जाएगा? इंटेंसिव। तो एक मोल के लिए डिफाइन हो गई कोई चीज तो वो, या पर क्वांटिटी डिफाइन हो गई तो वो क्या बन जाएंगे बेटा? इंटेंसिव। पाथ फंक्शन क्या होता है बेटा? जो पाथ पर डिपेंड करता है, जैसे हीट और वर्क कैसे हैं बेटा? पाथ फंक्शन। इसके अलावा ऑलमोस्ट सारे कैसे हैं बेटा? स्टेट फंक्शन। क्लियर है? एक क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है, आपको पता है हीट और वर्क क्या है बेटा? पाथ फंक्शन है। अब आपसे पूछेगा Q प्लस W बताओ। अब आपको पता है बेटा Q प्लस W किसके इक्वल होता है? डेल्टा E के। और डेल्टा E क्या बेटा? इंटरनल एनर्जी। इंटरनल एनर्जी कैसा फंक्शन है? State function. तो Q और W तो कैसा है? पाथ फंक्शन, लेकिन Q प्लस W कैसा है बेटा? स्टेट फंक्शन है ना। बाकी सारे आप लोग यहाँ पे पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करते हैं बेटा साइक्लिक प्रोसेस की, तो साइक्लिक प्रोसेस क्या होता है? जिस पॉइंट से चले अगर घूमकर उसी पॉइंट पर आ गए तो उसे बोलते हैं साइक्लिक प्रोसेस। स्टेट फंक्शन क्या होते हैं? जो केवल स्टेट पर डिपेंड करते हैं, इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट पर। अब साइक्लिक प्रोसेस में इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट क्या होने वाली है बेटा? सेम। तो उसमें जो चेंज आएगा वो क्या होगा? जीरो। तो यहां पर अगर मैं साइक्लिक प्रोसेस की बात करता हूं तो जितने भी स्टेट फंक्शन है जैसे उनमें चेंज कितना हो जाएगा? जीरो। डेल्टा ई भी कितना हो जाएगा? जीरो। डेल्टा एच भी कितना हो जाएगा? जीरो। जितने भी स्टेट फंक्शन है साइक्लिक प्रोसेस में उनमें जो चेंज आएगा बेटा वो हमेशा कितना आएगा? जीरो, साइक्लिक प्रोसेस में, है ना। साइन कन्वेंशन की अगर मैं बात करता हूं तो आपको पता है work done on the system कैसा होता है? प्लस पॉजिटिव। अगर मान लीजिए कोई मेरे ऊपर काम कर रहा है तो मेरी एनर्जी बढ़ेगी ना, तो पॉजिटिव हो गया। अगर मैं खुद काम कर रहा हूं, work done by the system, तो वो नेगेटिव हो जाएगा। Heat given to the system, अगर मुझे हीट दे रहे हैं तो पॉजिटिव, और heat given by the system मैं निकाल रहा हूं तो वो नेगेटिव हो जाएगा ना। फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics की अगर मैं बात करता हूं तो क्या होता है बेटा? Delta E equal to Q plus W. Next अगर हम थर्मोडायनेमिक्स प्रोसेस की बात करते हैं तो आपको पता है आइसोथर्मल प्रोसेस में टेम्परेचर क्या होगा बेटा? कांस्टेंट, तो डेल्टा टी कितना हो जाएगा? जीरो। डेल्टा एच और डेल्टा ई क्या होता है? डेल्टा ई होता है बेटा एनसीवी डेल्टा टी, तो वो भी जीरो हो जाएगा क्योंकि डेल्टा जी जीरो है ना, और डेल्टा एच भी कितना हो जाएगा? जीरो। तो अगर आपके पास आइडियल गैस है, आइसोथर्मल प्रोसेस है, तो डेल्टा ई और डेल्टा एच कितने होते हैं बेटा? जीरो। आइसोकोरिक प्रोसेस में वॉल्यूम कांस्टेंट, डेल्टा we कितना हो गया बेटा? जीरो, तो वर्क डन कितना आता है? जीरो। आइसोबारिक प्रोसेस में प्रेशर कांस्टेंट होगा। एडियाबैटिक प्रोसेस में क्यू जीरो होगा। क्यू जीरो का मतलब होता है कि सिस्टम और सराउंडिंग के बीच कोई हीट का एक्सचेंज नहीं हो रहा है, सिस्टम और सराउंडिंग के बीच कोई हीट का एक्सचेंज नहीं हो रहा है। नेक्स्ट अगर मैं बात करता हूं बेटा, अगर हम लोग कांस्टेंट वॉल्यूम पर हीट सप्लाई कर रहे हैं, मैंने यहां पर लिखा Q V, Q V, V नीचे लिखा हुआ मतलब वॉल्यूम कांस्टेंट है। कांस्टेंट वॉल्यूम पर बच्चों जब हीट सप्लाई करते हो तो वो इंटरनल एनर्जी में चेंज करता है, delta E NCV delta T हो गया। और कांस्टेंट प्रेशर पर जब हीट आप लोग सप्लाई करते हो तो वो एंथैल्पी में चेंज करता है, डेल्टा एच क्या हो जाएगा? एनसीपी डेल्टा टी। तो क्यू वी हो गया डेल्टा ई के बराबर और क्यू पी हो गया बेटा डेल्टा एच के बराबर। ये बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशन है बेटा, ये आपको अच्छे से याद करना है। डेल्टा एच बराबर क्या होता है? डेल्टा यू या डेल्टा ई कुछ भी बोल दो, डेल्टा एच बराबर delta U plus delta PV. Delta किसके साथ आ जाता है? जो भी चेंज हो रहा हो, जनरली वॉल्यूम चेंज होता है ना, तो फॉर्मूला बन जाता है डेल्टा एच बराबर delta U plus P delta V. और अगर गैस है तो गैस के लिए P V equal to N R T होता है बेटा, तो फॉर्मूला बन जाता है डेल्टा एच बराबर delta U plus delta N G R T. इस तरीके से कर सकते हैं। हीट कैपेसिटी की बात करूं तो हीट कैपेसिटी क्या होता है बेटा? हीट कैपेसिटी होता है, मान लीजिए आपके पास एक ग्राम सब्सटेंस है, मान लीजिए मैं ही हूं, मेरा टेम्परेचर एक ग्राम सब्सटेंस या फिर ग्राम हटा दीजिए, मान लीजिए एक सब्सटेंस आपके पास है, क्लियर है, उसका टेम्परेचर आप लोगों को एक डिग्री से बढ़ाना है। मान लीजिए मैं हूं और मेरा टेम्परेचर एक डिग्री से बढ़ाना है, तो जितनी हीट आप मुझे दोगे उसे बोलेंगे हीट कैपेसिटी। तो हीट कैपेसिटी हो गया बेटा C equal to Q by delta T, Q by delta T. Molar heat capacity का मतलब क्या है? हीट कैपेसिटी को पर मोल डिफाइन कर दो। तो हीट कैपेसिटी क्या होती है बेटा, देखो यहां पर मैं करता हूं, मोलर हीट कैपेसिटी क्या होता है, हीट कैपेसिटी था सी, उसको कैसे डिफाइन कर दो, पर मोल, तो सी बाई एन, और सी क्या है बेटा, क्यू बाई डेल्टा टी, तो क्या बन गया Q by N delta T. Specific heat capacity क्या होता है बेटा, हीट कैपेसिटी को पर ग्राम डिफाइन कर दो। तो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी क्या होगा बेटा, हीट कैपेसिटी जो भी है उसको पर ग्राम डिफाइन कर दो, तो मास का डिवाइड कर दिया मैंने, और सी क्या है बेटा, क्यू बाई डेल्टा टी, और एम आ गया। और आप पढ़ के आए हैं Q equal to M S delta T होता है ना, तो आप लोग कर सकते हैं। C P minus C V equal to R आप पढ़ा आइडियल गैस के लिए, सी वी होता है R upon gamma minus one, C P होता है gamma R upon gamma minus one, और पॉइजनस रेशो आप लोग पढ़कर आए बेटा gamma equal to C P by C V. Next अगर हम बात करें रिवर्सिबल आइसोथर्मल प्रोसेस की बेटा, है ना, आइसोथर्मल प्रोसेस है रिवर्सिबल, तो वर्क डन का फॉर्मूला होता है रिवर्सिबल के लिए minus two point three zero three N R T log V two by V one. अच्छे से याद करें, रिवर्सिबल आइसोथर्मल प्रोसेस का वर्क डन का फॉर्मूला होता है बेटा minus two point three zero three N R T log V two by V one, और प्रेशर के टर्म में आ जाएगा P one by P two. Clear है, वहां पर V two by V one की जगह। आइसोथर्मल प्रोसेस में मैंने आपको बताया था डेल्टा ई कितना होता है अगर आइडियल गैस है तो जीरो, तो Q प्लस W बराबर डेल्टा ई होता है बेटा, तो Q delta E कितना हो गया बेटा, जीरो आइसोथर्मल में, तो यहां से W Q बराबर कितना आ गया बेटा, माइनस W। तो अगर यहाँ पर Q भी पूछे Q का फॉर्मूला तो आप लोग निकाल सकते हैं, बस पॉजिटिव हो जाएगा यहाँ पर, W जो नेगेटिव है Q कैसा आ जाएगा, पॉजिटिव। आइसोथर्मल इरिवर्सिबल प्रोसेस है तो W इक्वल टू कितना हो जाता है बेटा, minus P external into delta V. तो रिवर्सिबल का और इरिवर्सिबल का आइसोथर्मल में आप लोग कर सकते हैं। अगर मैं वर्क डन की बात करता हूं बेटा, किसकी बात करता हूं, वर्क डन की, तो रिवर्सिबल का एक्सपेंशन में वर्क डन की बात कर रहा हूं किसमें बेटा, एक्सपेंशन में, तो रिवर्सिबल का वर्क डन इरिवर्सिबल से ज्यादा होता है, ये अच्छे से याद करेंगे बेटा। अपने एनसीईआरटी में एक्सपेंशन का केस दिया हुआ है, कंप्रेशन का नहीं दिया हुआ है, तो आप एक्सपेंशन को अच्छे से याद करें। अगर आपसे पूछा एक्सपेंशन में वर्क डन किसका ज्यादा होता है तो आप बोलोगे रिवर्सिबल का ज्यादा होता है, किससे, इरिवर्सिबल। कंप्रेशन में उसका जस्ट उल्टा हो जाता है। एडियाबैटिक प्रोसेस की अगर मैं बात करता हूं तो एडियाबैटिक में बताया था अभी क्यू जीरो होता है, क्यू जीरो होगा तो बच्चों आप बताओ खुद डेल्टा ई इक्वल टू क्या होता है, Q plus W, first law यही कहता है। और बताओ अगर क्यू जीरो है तो डेल्टा ई किसके बराबर आ गया, डब्ल्यू के, तो यहाँ पर ये वही लिखा हुआ है डब्ल्यू बराबर डेल्टा यू।
ये क्या होता है delta U, N C V delta T. अब सी वी आपको बताया था R upon gamma minus one, तो क्या फॉर्मूला बन गया N R T two minus T one upon gamma minus one. और यहां से अगर मैं एन आर टी की बात करूं वो पी वी के इक्वल हो जाता है, तो वो हो जाएगा P two V two minus P one V one upon gamma minus one. ये वर्क डन का फॉर्मूला रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल दोनों के लिए एप्लीकेबल है अगर एडियाबैटिक प्रोसेस है। आइसोथर्मल में रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल का फॉर्मूला बेटा अलग था, लेकिन एडियाबैटिक प्रोसेस में रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल वर्क डन का फॉर्मूला सेम होता है। फाइनल टेम्परेचर टी टू जो होता है वो अलग अलग होता है, तो आप लोग कर सकते हैं ना। नेक्स्ट बात करते हैं बेटा हम लोग एंट्रोपी चेंज की। तो एंट्रोपी चेंज होता है Q reversible by T, Q reversible by T. अगर मैं एंट्रोपी की बात करता हूँ सिस्टम की, तो फॉर्मूला होता है N C V L N T two by T one plus N R L N V two by V one. एक फॉर्मूला याद करें, नीचे वाला अपने आप याद हो जाएगा। क्या, N C V L N T two by T one plus N R L N V two by V one. नीचे वाले फॉर्मूला में क्या आ जाएगा बेटा, सी वी की जगह सी पी आ जाएगा और we two by we one की जगह P one by P two आ जाएगा। क्लियर है। अब इसमें आपको कॉम्बिनेशन बना देगा। आपको मैंने बोला कि आइसोथर्मल प्रोसेस है, आइसोथर्मल प्रोसेस है तो बताओ टेम्परेचर सेम होगा, तो ये वन हो गया, और एल एन वन कितना होता है बेटा, एल एन वन हो गया जीरो, तो ये पूरा जीरो हो गया, यहाँ भी नीचे जीरो हो गया, तो ये फॉर्मूला बन गया। अगर आइसोथर्मल प्रोसेस है तो N R L N V two by V one या फिर N R L N P one by P two, तो जो भी प्रोसेस है वो कर सकते हैं ना। एक बेटा यूनिवर्स की जो एंट्रोपी होती है टोटल, वो किसकी होती है, सिस्टम की एंट्रोपी में चेंज प्लस सराउंडिंग की एंट्रोपी में चेंज। तो टोटल एंट्रोपी ऑफ यूनिवर्स कितना होता है, सिस्टम प्लस सराउंडिंग की जो एंट्रोपी होगी, है ना। अब यहाँ पर जो मैंने पॉइंट लिखे हैं बेटा एनसीईआरटी में, बहुत इंपॉर्टेंट, अच्छे से आप लोग फोकस करें। अगर आपके पास रिवर्सिबल प्रोसेस है तो यूनिवर्स की एंट्रोपी में चेंज कितना होता है बेटा, जीरो। सिस्टम सराउंडिंग नहीं, टोटल, टोटल एंट्रोपी में चेंज कितना होता है, जीरो। और अगर इरिवर्सिबल प्रोसेस है बेटा, इरिवर्सिबल प्रोसेस है तो यूनिवर्स की एंट्रोपी में जो चेंज होता है वो कैसा होता है बेटा, पॉजिटिव होता है। कैसा होता है, पॉजिटिव। और ये Thermodynamics का सेकेंड लॉ भी है, second law of thermodynamics, S L O T, second law of thermodynamics. Thermodynamics का सेकंड लॉ कहता है कि यूनिवर्स की एंट्रोपी कंटिन्यूअसली क्या हो रही है, बढ़ रही है। और जनरली यूनिवर्स में जितने भी प्रोसेस होते हैं वो इरिवर्सिबल होते हैं, और इरिवर्सिबल प्रोसेस के लिए एंट्रोपी चेंज क्या हो गया, टोटल पॉजिटिव। नेक्स्ट क्या है बेटा, आपको पता है कि अगर सिस्टम Equilibrium पे, Equilibrium पर है तो टोटल एंट्रोपी चेंज जीरो के बराबर होता है। स्पॉन्टेनियस है तो पॉजिटिव होता है, नॉन स्पॉन्टेनियस है तो नेगेटिव होता है ना। तो यहां पर एक लाइन लिखी हुई है एनसीईआरटी में जो अच्छे से आप लोग पढ़ेंगे, when system is in equilibrium the entropy is maximum and change in entropy is zero. तो अगर आपसे Equilibrium पर एंट्रोपी में चेंज पूछा जाए, Equilibrium पर टोटल एंट्रोपी में चेंज, तो वो कितना होता है, जीरो। लेकिन अगर एंट्रोपी पूछी जाए तो वो मैक्सिमम होती है। तो Equilibrium पर एंट्रोपी तो मैक्सिमम होती है, लेकिन एंट्रोपी में चेंज कितना होता है बेटा, जीरो। नेक्स्ट बात करते हैं गिब्स एनर्जी की। तो गिब्स एनर्जी का फॉर्मूला होता है बेटा delta G equal to delta H minus T delta S. और बेटा ये फॉर्मूला सिस्टम के लिए डिफाइन होता है ना, delta G equal to delta H minus T delta S. Next formula delta G का होता है बेटा delta G naught Plus R T L N Q. Q होता है रिएक्शन क्वोशेंट जो हम लोग Equilibrium चैप्टर में सीखेंगे। तो delta G equal to delta G naught plus R T L N Q. Equilibrium पर बेटा क्यू किसके बराबर हो जाता है, के के, Equilibrium कांस्टेंट के, और डेल्टा जी कितना हो जाता है, जीरो। तो यहाँ पर जब हम लोग पुट करेंगे डेल्टा जी कितना है बेटा, जीरो, और क्यू किसके बराबर है, के के बराबर। तो फॉर्मूला यहाँ पर ये तो जीरो हो गया, तो delta G naught equal to कितना बचेगा, minus R T L N K, और एल एन को अगर मैं टेन बेस में कन्वर्ट करता हूँ लॉग में तो बन जाएगा minus two point three zero three R T log K. तो डेल्टा जी जीरो होता है बेटा Equilibrium पर, डेल्टा जी नोट जीरो नहीं होता है। डेल्टा जी नोट कब जीरो होगा, अगर मैं Equilibrium कांस्टेंट की वैल्यू कितनी ले लेता हूँ बेटा, अगर Equilibrium कांस्टेंट की वैल्यू मैं वन ले लेता हूँ तो डेल्टा जी नोट कितना होगा बेटा, जीरो। आप लोग देखो इस फॉर्मूले से लॉग वन कितना हो जाएगा बेटा, लॉग वन हो जाएगा आपके पास कितना, जीरो। अगर मैं Equilibrium कांस्टेंट की वैल्यू एक से ज़्यादा ले लेता हूँ तो लॉग कैसा हो जाता है बेटा, पॉजिटिव, और लॉग पॉजिटिव हो जाएगा, नेगेटिव इंटू पॉजिटिव नेगेटिव, तो डेल्टा जी नोट कैसा हो जाएगा, लेस देन जीरो। और अगर Equilibrium कांस्टेंट की वैल्यू मैं लेस देन वन ले लेता हूँ तो लॉग एक से छोटा कैसा होता है, नेगेटिव, और नेगेटिव नेगेटिव कैसा हो जाएगा, पॉजिटिव, तो डेल्टा जी नोट कैसा हो जाएगा, पॉजिटिव। तो एक चीज याद रखें, Equilibrium पर डेल्टा जी जीरो होता है, डेल्टा जी नोट जीरो नहीं होता है ना। नेक्स्ट आप लोग ये कर सकते हैं, डेल्टा जी अगर लेस देन जीरो है तो प्रोसेस कैसा होता है, spontaneous. Delta G greater than zero है तो कैसा होता है, नॉन स्पॉन्टेनियस, और जीरो है तो किस पर होता है बेटा, Equilibrium पर। नेक्स्ट ये कुछ साइंस हैं जो आप लोगों को पता होना चाहिए। ये अगर आपने क्या कहा, डेल्टा जी इक्वल टू क्या होता है बेटा, delta H minus T delta S. अब पहला देखो, अगर डेल्टा एच मैं नेगेटिव ले लेता हूँ और डेल्टा एस कैसा ले लेता हूँ बेटा, पॉजिटिव, तो डेल्टा एच अगर नेगेटिव है तो ये तो बन गया माइनस डेल्टा एच, और डेल्टा एस पॉजिटिव है तो वो वैसा का वैसा रह जाएगा। तो फॉर्मूला क्या बन गया, minus delta H minus T delta S, क्योंकि डेल्टा एच नेगेटिव दिया हुआ है और डेल्टा एस पॉजिटिव दिया हुआ है, तो डेल्टा जी का फॉर्मूला बन गया ये। अब इस फॉर्मूले में देखो बेटा, टेम्परेचर मैं इंक्रीज करता हूं या डिक्रीज करता हूं, डेल्टा जी हमेशा कैसा आएगा, नेगेटिव, और नेगेटिव आएगा तो रिएक्शन कैसी होगी, स्पॉन्टेनियस। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से आप लोग कर कर जाएं कि आपसे पूछा जाएगा कि वो कंडीशन बताओ जिस पर रिएक्शन हमेशा स्पॉन्टेनियस हो। तो अगर डेल्टा एच की वैल्यू नेगेटिव है और डेल्टा एस की वैल्यू पॉजिटिव है तो हमेशा कैसी होगी, स्पॉन्टेनियस। इसका जस्ट उल्टा हो गया तो कैसा हो जाएगा, हर टेम्परेचर पर नॉन स्पॉन्टेनियस। और अगर दोनों के साइन सेम है तो किस तरीके से होगा वो आप लोग देख सकते हैं। नेक्स्ट, अगर हम लोग रिएक्शन की एंथैल्पी के बारे में बात करें तो अगर आपको फॉर्मेशन की एंथैल्पी दी हुई है बेटा, अगर आपको फॉर्मेशन के एंथैल्पी का डेटा दिया हुआ है तो रिएक्शन के एंथैल्पी निकालने का फॉर्मूला होता है enthalpy of formation of product minus enthalpy of formation of reactant. तो अगर आपको किसी क्वेश्चन में फॉर्मेशन की एंथैल्पी का डेटा दिया हुआ है और अगर रिएक्शन की एंथैल्पी निकालनी है तो बेटा प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट करेंगे, प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट। लेकिन अगर आपको कंबशन का डेटा दिया हुआ है या फिर बॉन्ड एनर्जी का डेटा दिया हुआ है, बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी का डेटा दिया हुआ है, तो करेंगे रिएक्टेंट माइनस प्रोडक्ट।
फॉर्मेशन में करेंगे बेटा प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट, और कंबशन और बॉन्ड एनर्जी में क्या करेंगे बेटा, एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन निकालने के लिए reactant minus product. Calorific value क्या होता है बेटा, एक ग्राम फ्यूल को जलाने पर जितनी आपको एनर्जी मिलेगी ना उसे बोलेंगे कैलोरीफिक वैल्यू। तो कैलोरीफिक वैल्यू निकालना है तो आप क्या करेंगे, जो भी एंथैल्पी ऑफ कंबशन आपको दिया हुआ है और उसमें मोलर मास का डिवाइड कर दूं तो उसे तो क्या आ जाएगा बेटा, कैलोरीफिक वैल्यू। जैसे मैंने बोला कि enthalpy of combustion of C H four methane is hundred kilo joule, मान लीजिए हंड्रेड किलो जूल है ना, मतलब एक मोल मेथेन का कंबशन करने पर कितना मिल रहा है बेटा, हंड्रेड किलो जूल एनर्जी मिल रही है। तो एक मोल मेथेन में कितना ग्राम होता है, सिक्सटीन ग्राम। तो सिक्सटीन ग्राम को कंबशन करने पर हंड्रेड अगर मिल रही है तो एक ग्राम को कंबशन करने पर कितनी मिलेगी, हंड्रेड बाय सिक्सटीन, तो वो कैलोरीफिक वैल्यू आ गया। और आपको पता है कंबशन रिएक्शन हमेशा एक्सोथर्मिक होता है। तो इस तरीके से आप लोग Thermodynamics कर सकते हैं ना। चले तो नेक्स्ट चैप्टर पर हम लोग चलते हैं बेटा, Equilibrium. Equilibrium में दो पोर्शन होते हैं बेटा, एक केमिकल Equilibrium और एक Ionic Equilibrium. Chemical Equilibrium में बात करूं, अगर मैं एक्टिव मास की बात करूं तो एक्टिव मास बेटा होता है कंसंट्रेशन, और कंसंट्रेशन आपको पता है mole upon volume of solution in litre है ना। अगर आपको किसी का पार्शियल प्रेशर निकालना है बेटा तो जो भी टोटल प्रेशर है उसको उसके फ्रैक्शन से क्या कर दो, मल्टीप्लाई। जैसे मुझे ए का पार्शियल प्रेशर निकालना था तो टोटल प्रेशर को ए के फ्रैक्शन से क्या कर दिया मैंने, मल्टीप्लाई। बी का निकालना है तो टोटल को बी के फ्रैक्शन से मल्टीप्लाई कर दो। क्लियर है। अगर आपको अल्फा निकालना है डिग्री ऑफ डिसोसिएशन तो कैसे निकालते हैं बेटा, dissociated mole upon initial mole. Alpha अगर आपको निकालना है डिग्री ऑफ डिसोसिएशन किसमें, वेपर डेंसिटी के टर्म में, तो कैसे निकलता है बेटा, वेपर डेंसिटी जो theoretical minus observed upon N minus one density किसकी बेटा, ऑब्जर्व्ड की। क्लियर है। D T H minus D O B S upon N minus one into D O B S observe. और अगर मोलर मास के टर्म में है तो वही आ जाएगा M T H minus M O B S observe upon N minus one into M observe. जैसे मैंने आप लोगों को क्या कहा यहाँ पर, मान लीजिए अगर आपकी एक रिएक्शन हो रही है, टू ए बना रहा है बेटा कितना, बी प्लस थ्री सी बना रहा है ना, तो दो मोल से कितने मोल बन रहे हैं यहाँ पर, तीन मोल बन रहे हैं ना बेटा, तो एक मोल से कितना बनेगा यहाँ पर, थ्री बाई टू मोल बनेगा। तो यहाँ पर जो एन की वैल्यू है ना बेटा, एन कैसे निकालते हैं, वो कितना आएगा, थ्री बाई टू। तो यहाँ पर ध्यान रखना इस फॉर्मूले में जो भी एन आएगा वो क्या आएगा, एक मोल रिएक्टेंट से कितने प्रोडक्ट के मोल बन रहे हैं, वन मोल से, वो एन की वैल्यू, बाकी डेटा आपको पता होगा, है ना। नेक्स्ट अगर मान लीजिए बेटा एक रिएक्शन मैंने यहाँ पर लिखी, ए प्लस बी बी क्या बना रहा है, सी सी प्लस डी डी बना रहा है। अगर मान लीजिए एक रिएक्शन Equilibrium पर है तो Equilibrium कंडीशन आपको पता है बेटा क्या होती है, Equilibrium पर रेट ऑफ फॉरवर्ड और रेट ऑफ बैकवर्ड रिएक्शन क्या हो जाती है बेटा, इक्वल हो जाती है। और जब Equilibrium एस्टेब्लिश होता है तो रिएक्टेंट और प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन में टाइम के साथ चेंज जो होता है वो क्या हो जाता है बेटा, बंद हो जाता है, चेंज होना है ना। अगर मुझे केसी लिखना है तो केसी कैसे लिखूंगा बेटा, यहाँ पर प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन, प्रोडक्ट में कौन है, सी और डी, तो सी की कंसंट्रेशन की पावर सी, स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट को कहाँ ले जाएंगे बेटा, पावर में, है ना। तो प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन और रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन और जो स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट को वो कहाँ ले जाए बेटा, पावर में। तो सी की टर्म में लिख रहा हूँ Equilibrium कांस्टेंट, तो क्या आ जाएगा केसी, सी की पावर सी, डी की पावर डी अपॉन रिएक्टेंट में कौन है, ए और बी, ए की पावर ए और बी की पावर बी। अगर Equilibrium कांस्टेंट को बेटा प्रेशर की टर्म में लिखना है तो वही प्रोडक्ट का प्रेशर अपॉन रिएक्टेंट का प्रेशर और स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट को कहां ले जाओ बेटा, पावर में। एक चीज याद रखें, जब भी Equilibrium कांस्टेंट लिख रहे हो तो सॉलिड और लिक्विड को लिखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि सॉलिड और लिक्विड की कंसंट्रेशन कहें या डेंसिटी कहें वो क्या होती है, कांस्टेंट, तो उसको Equilibrium कांस्टेंट में नहीं लिखा जाता। केवल किसको लिखेंगे, जो या तो एक्वस होंगे या फिर जो गैसियस होंगे, केवल उन्हें केसी और केपी में लिखेंगे, बाकी में नहीं लिखेंगे। केपी और केसी में अगर मैं रिलेशन की बात करूं तो बेटा केपी बराबर होता है केसी आरटी की पावर डेल्टा एनजी, केपी बराबर केसी आरटी की पावर डेल्टा एनजी। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं बेटा Equilibrium कांस्टेंट कहां पर डिफाइन होता है, केवल Equilibrium पर। जबकि जो रिएक्शन कोशेंट होता है वो भी Equilibrium कांस्टेंट जैसे निकालते हैं वैसे ही निकालता है, लेकिन वो कहां पर डिफाइन होता है, रिएक्शन के किसी भी स्टेप पर डिफाइन आप लोग कर सकते हो, Equilibrium से पहले भी, Equilibrium पर भी और Equilibrium के बाद भी। लिखा वैसे ही प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन अपॉन रिएक्टेंट की और स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट को कहां ले गए बेटा, पावर में। अब अगर रिएक्शन कोशेंट की वैल्यू मान लीजिए क्या आ रही है, कम आ रही है, मान लीजिए एक रिएक्शन हो रही है ए प्लस बी क्या बना रहा है बेटा, सी प्लस डी, और यहाँ पर मान लो इस रिएक्शन का Equilibrium कांस्टेंट मान लो टेन है। अब मान लीजिए इस रिएक्शन को मैंने सोल्व किया और उसका क्यू आ रहा है बेटा फाइव, तो कम आ रहा है ना, हमें कहां पर जाना है बेटा, Equilibrium पर जाना है। तो अगर आपके पास रिएक्शन क्वोशेंट की वैल्यू कम आ रही है Equilibrium कांस्टेंट से, तो अभी आपको Equilibrium पर जाना है, मतलब और आगे जाना है, तो कौन सी रिएक्शन हो जाएगी बेटा, फॉरवर्ड। अगर मान लो इस रिएक्शन का क्यू कितना आ गया टेन, Equilibrium कांस्टेंट भी कितना है टेन, तो क्यू और के अगर बराबर आ गए मतलब रिएक्शन किस पर है बेटा, Equilibrium पर। और मान लीजिए क्यू अगर मान लीजिए कितना आ गया ट्वेल्व, तो क्यू की वैल्यू के से क्या होगी बेटा, ज्यादा, मतलब आगे निकल गए हम लोग, तो वापस Equilibrium पर आना पड़ेगा, तो रिएक्शन कैसी हो जाएगी बेटा, बैकवर्ड। क्लियर है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं बेटा वॉन्ट ऑफ इक्वेशन की। वॉन्ट ऑफ इक्वेशन क्या होता है बेटा, L N K two by K one equal to delta H upon R one upon T one minus one upon T two. अगर मैं लॉग की टर्म में लिखता टेन बेस की टर्म में, तो नीचे यहाँ पर आर के साथ आ जाता बेटा two point three zero three. Next काफी Important है बेटा ली चैटलियर प्रिंसिपल, जो एग्जाम में काफी पूछा जाता है। तो ली चैटलियर प्रिंसिपल क्या कहता है कि अगर आप लोग कोई रिएक्शन Equilibrium पर है और अगर उसमें आप लोग क्या कर रहे हैं, उस Equilibrium को डिस्टर्ब कर रहे हैं, तो Equilibrium उस ओर एस्टेब्लिश हो जाएगा, जिससे जो भी आपने चेंज किया उसका इफेक्ट क्या हो जाए बेटा, नेग्लिजिबल। एक और चीज जो Equilibrium कांस्टेंट होता है बेटा वो किस पर डिपेंड करता है, Equilibrium कांस्टेंट केवल दो चीजों पर डिपेंड करता है, एक करता है बेटा टेम्परेचर पर और दूसरा करता है बेटा स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट पर। केवल दो चीजों पर, कंसंट्रेशन पर नहीं करता, प्रेशर पर नहीं करता, कैटलिस्ट पर नहीं करता, केवल दो चीजों पर, टेम्परेचर और स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट पर। क्लियर। जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि मान लीजिए एक रिएक्शन हो रही है, ए क्या बना रहा है बेटा, बी। इस रिएक्शन का Equilibrium कांस्टेंट मान लीजिए कितना है बेटा, टेन है। अगर मान लीजिए इस रिएक्शन को मैं टू से मल्टीप्लाई कर दूं, क्या हो गया, टू ए क्या बना रहा है, टू बी। तो जो Equilibrium कांस्टेंट होगा वो क्या हो जाएगा, टेन की पावर टू। जिससे भी मल्टीप्लाई करते हैं वो कहाँ चला जाता है बेटा, पावर में। क्लियर है। अगर आप लोग दो रिएक्शन को ऐड कर रहे हैं तो Equilibrium कांस्टेंट आपस में मल्टीप्लाई हो जाते हैं बेटा। और रिएक्शन को अगर आप लोग जस्ट रिवर्स कर रहे हैं, जैसे ए बी बना रहा हूँ उसका Equilibrium कांस्टेंट कितना बेटा टेन, इसको मैंने रिवर्स कर दिया, बी से क्या बना रहा हूँ मैं ए, तो Equilibrium कांस्टेंट क्या हो जाता है बेटा, इनवर्स हो जाता है ना, वन बाई टेन हो जाता है। तो अगर रिएक्शन को रिवर्स कर रहे हैं Equilibrium कांस्टेंट क्या हो जाएगा बेटा, इनवर्स। किसी चीज़ से मल्टीप्लाई करते हैं तो वो पावर में चला जाता है, और ऐड करेंगे तो Equilibrium कांस्टेंट आपस में क्या हो जाएंगे बेटा, मल्टीप्लाई। ली चैटलियर प्रिंसिपल की अगर मैं बात करूं, मान लीजिए कोई क्वेश्चन मैंने यहाँ पर दिया आपको N two plus three H two क्या बना रहा है बेटा, मान लीजिए टू एन एस थ्री, और ये रिएक्शन मान लीजिए Equilibrium पर है, क्लियर है। तो अगर मैंने कहा कि इस Equilibrium पर है, अब मैंने इस पर क्या किया, रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन चेंज की, मान लीजिए मैंने रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन को क्या कर दिया बेटा, इंक्रीज, तो रिएक्शन कहाँ चली जाएगी बेटा, फॉरवर्ड डायरेक्शन में, फॉरवर्ड रिएक्शन हो जाएगी। अगर मैंने रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन को क्या कर दिया बेटा, डिक्रीज, तो रिएक्शन कहाँ चली जाएगी बेटा, बैकवर्ड, उस डायरेक्शन में चली जाएगी जहां से उसका इफेक्ट क्या हो जाए बेटा, नेग्लिजिबल हो जाए, क्लियर है। इसी तरीके से अगर मैं प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन के साथ कुछ करता हूँ, अगर मैंने प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन बढ़ा दी तो बताओ प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन बढ़ा दी तो रिएक्शन कहाँ जाएगी, ताकि इसका इफेक्ट नेग्लिजिबल हो जाए, बैकवर्ड। तो प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन बढ़ाई तो रिएक्शन कहाँ चली जाएगी, बैकवर्ड। इसी तरीके से मान लीजिए अगर मैंने प्रेशर बढ़ा दिया, प्रेशर बढ़ाऊंगा तो ऑब्वियस सी बात है वॉल्यूम क्या हो जाएगा बेटा, कम। तो प्रेशर बढ़ाने का और वॉल्यूम कम करने का एक ही इफेक्ट है। तो प्रेशर अगर मैंने बढ़ाया तो रिएक्शन कहाँ से कहाँ जाती है, अगर मैं प्रेशर बढ़ाता हूँ तो reaction more mole to less mole जाती है ना, more mole to less mole. इसका क्या मतलब होता है आप बताओ, यहाँ पर कितने मोल है देखो बच्चों, चार मोल, यहाँ पर कितने मोल है, दो मोल। तो मोर टू लेस जाएगी, मतलब अगर प्रेशर बढ़ाया तो रिएक्शन कहाँ जानी है बेटा, यहाँ पर फॉरवर्ड, और प्रेशर कम कर दिया तो उसका जस्ट अपोजिट हो जाएगा। नेक्स्ट बेटा अगर मैं टेम्परेचर की बात करूं तो अगर एंडोथर्मिक प्रोसेस है बेटा, एंडोथर्मिक, तो Equilibrium कांस्टेंट होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है टेम्परेचर के, मतलब अगर मैं टेम्परेचर बढ़ाऊंगा तो रिएक्शन कहाँ जाएगी, फॉरवर्ड, और कम करूंगा तो कहाँ चली जाएगी बेटा, बैकवर्ड। इसी तरह अगर मैं एक्सोथर्मिक रिएक्शन की बात करता हूं तो Equilibrium कांस्टेंट होता है बेटा इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर, मतलब टेम्परेचर बढ़ाऊंगा तो रिएक्शन कहाँ जाएगी, बैकवर्ड, और कम करूंगा तो कहाँ जाएगी बेटा, फॉरवर्ड। नेक्स्ट आता है बेटा इनर्ट गैस का इफेक्ट। अगर मैं इनर्ट गैस ऐड कर रहा हूं, इनर्ट गैस ऐड कर रहा हूं किस पर, एक कर रहा हूं बेटा कांस्टेंट वॉल्यूम पर, तो अगर इस रिएक्शन में इनर्ट गैस ऐड करता हूं बेटा कांस्टेंट वॉल्यूम पर तो कोई इफेक्ट नहीं होगा, ना रिएक्शन आगे जाएगी ना ही रिएक्शन पीछे जाएगी। और अगर मैं इस पर कांस्टेंट प्रेशर पर अगर मैं ऐड करता हूं, कांस्टेंट प्रेशर पर बेटा अगर मैं ऐड करता हूं इनर्ट गैस को, तो रिएक्शन लेस मोल टू कहां जाती है बेटा, मोर मोल। इसका क्या मतलब है बताऊं, यहां पर कितने मोल हैं, प्रोडक्ट साइड दो और रिएक्टेंट साइड कितने हैं, चार, तो लेस टू मोर मतलब कहां चली जाएगी बेटा, टू टू फोर मतलब बैकवर्ड डायरेक्शन में, क्लियर है। तो इनर्ट गैस कांस्टेंट वॉल्यूम पर कोई इफेक्ट नहीं डालता है Equilibrium पर, और अगर यहां पर प्रेशर कांस्टेंट है तो कहां से कहां जाएगी, less mole to more mole. और अगर मैं कैटलिस्ट ऐड कर दूं तो कैटलिस्ट का भी Equilibrium पर कोई इफेक्ट नहीं होगा। ये रेट ऑफ फॉरवर्ड और बैकवर्ड को इक्वली अफेक्ट करता है, लेकिन Equilibrium पर कोई इफेक्ट नहीं करेगा। Equilibrium एस्टेब्लिश होने के टाइम को क्या कर देगा, कम कर देगा, है ना।
चलिए तो नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं बेटा किसकी, Ionic Equilibrium की। तो Ionic Equilibrium में सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं बेटा Ostwald dilution law. Ostwald dilution law किसके लिए एप्लीकेबल होता है बेटा? ओस्टवाल्ड डाइल्यूशन लॉ एप्लीकेबल होता है इस वीक इलेक्ट्रोलाइट के लिए बेटा। किसके लिए? वीक इलेक्ट्रोलाइट के लिए, है ना। वीक इलेक्ट्रोलाइट का जैसे जैसे हम लोग डाइल्यूशन करते जाते हैं उसका डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन क्या होता जाता है, बढ़ता जाता है। जैसे मान लीजिए मैंने एक हंड्रेड मॉलिक्यूल लिए C S three C O H के, एक लीटर पानी में डाला तो मान लीजिए टेन डिसोसिएट हुए या टेन आयोनाइज हुए, है ना। अभी नाइन्टी ऐसे कैसे पड़े हुए हैं, तो जैसे जैसे मैं पानी डालता जाऊंगा बेटा डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन क्या होता जाएगा, बढ़ता जाएगा। तो अगर मैं वीक एसिड की बात करता हूँ, किसकी बात करता हूँ बेटा, वीक एसिड की, मोनोप्रोटिक वीक एसिड, एक ऐसा वीक एसिड जो एक एच प्लस दे रहा है ना, तो उसका जो डिसोसिएशन कांस्टेंट होगा के, वो कितना होता है बेटा, C alpha square upon one minus alpha. Alpha अगर एक से कम है तो के इक्वल टू कितना आ जाता है बेटा, सी अल्फा स्क्वायर। अल्फा क्या होता है, डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन या डिग्री ऑफ डिसोसिएशन बोल सकते हैं ना। अल्फा कितना हो जाएगा, under root K by C. अब देखो यहाँ पर अगर कंसंट्रेशन कम करूंगा तो अल्फा बढ़ेगा ना, यही तो बोला, पानी मिलाऊंगा कंसंट्रेशन कम होगी, अल्फा क्या हो जाएगा बेटा, बढ़ जाएगा। एच प्लस कितना होता है बेटा, under root K into C, या फिर कितना होता है बेटा, सी अल्फा। और पी एच कितना होता है बेटा, half P K A minus half log C. ये जैसे जैसे फॉर्मूले एसिड के हैं वही सेम किसके हैं बेटा, बेस के। बस के की जगह के बी आ जाएगा, एच प्लस की जगह ओ एच माइनस आ जाएगा और पी एच की जगह पी ओ एच आ जाएगा। तो के बी इक्वल टू कितना हो गया, C alpha square upon one minus alpha. Alpha अगर एक से बहुत छोटा है तो K B equal to C alpha square. Alpha कितना आ गया बेटा, under root K B by C. O H minus concentration कितनी आ गई बेटा, सी अल्फा या फिर under root K B into C, और पी ओ एच कितना आ गया, half P K B minus half log C. तो ये हो गया बेटा ओस्टवाल्ड डाइल्यूशन लॉ। अगर मैं पीएच स्केल की बात करता हूं तो आपको पता है बेटा अगर 25 डिग्री सेल्सियस पर बात की जाए, कितने पर, 25 डिग्री सेल्सियस, तो पीएच स्केल कितना होता है बेटा, 14 का होता है, ये पढ़कर आए हैं ना। और पीएच क्या होता है, minus log of activity of H plus, activity of H plus. Sir ये क्या बोल रहे हैं, हम लोग पढ़कर आए हैं sir pH equal to minus log of H plus. Yes बेटा, अगर सॉल्यूशन डाइल्यूट है, अगर सॉल्यूशन डाइल्यूट है तो जो एक्टिविटी ऑफ एच प्लस है ना बेटा, वो एच प्लस आयन की कंसंट्रेशन के बराबर हो जाता है। क्लियर है? तो पीएच का एक्चुअल फॉर्मूला होता है minus log of activity of H plus, लेकिन हम लोग डाइल्यूट सॉल्यूशन लेकर चलते हैं इसलिए पीएच इक्वल टू कितना हो जाएगा, minus log of H plus. POH कितना हो जाएगा बेटा, minus log of O H minus. P K कितना हो जाएगा, minus log of K. P K B कितना हो जाएगा, minus log of K B. H plus कितना हो जाएगा, अगर पीएच इतना है minus log of H plus, तो एच प्लस हो जाता है बेटा टेन की पावर माइनस पीएच। मतलब कहने का क्या मतलब है, अगर मैंने कहा कि आपके पास पीएच मान लीजिए बेटा सिक्स है और एच प्लस निकालना है तो एच प्लस हो जाएगा बेटा टेन की पावर माइनस सिक्स। मैंने कहा अगर पीओएच आपके पास एट है मान लीजिए और ओ एच माइनस मैंने आपसे पूछा तो कितना हो जाएगा बेटा टेन की पावर माइनस एट, टेन की नेगेटिव पावर में चला जाता है ना, ऐसे के और ऐसे ही के भी आ जाएगा।
नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं प्रॉपर्टीज ऑफ वाटर की। आपको पता है बेटा जो पानी होता है वो न्यूट्रल होता है, तो न्यूट्रल कब होगा? जब जितने H प्लस होंगे उतने ही OH माइनस होंगे। तो प्योर वाटर में H प्लस और OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन क्या होती है? इक्वल, इसलिए पानी कैसा होता है बेटा? न्यूट्रल। पानी की जो कंसंट्रेशन होती है बेटा वो होती है 55.5, 55.5। अच्छा एक चीज ऐसा मत सोचना कि सर एक, मैंने पूछा एक किलोग्राम पानी की कंसंट्रेशन कितनी होगी, आप बोलोगे 55.5। मैंने बोला 2 किलोग्राम पानी की कंसंट्रेशन कितनी होगी, इंटू टू। नहीं, पानी कितना भी हो, 1 किलोग्राम बोलो या 1 लीटर बोलो एक ही बात है, 2 किलोग्राम बोलो या 2 लीटर बोलो एक ही बात है, पानी कितना भी हो कंसंट्रेशन कितनी होगी बेटा हमेशा 55.5। 1 एम एल की भी 55.5, 10 एम एल की भी 55.5, कितना भी हो 55.5। आयनिक प्रोडक्ट ऑफ वाटर की बात करूंगा 25 डिग्री पर तो कितना होता है बेटा? के डब्ल्यू होता है, H plus into O H minus, और वो किसके बराबर होता है बेटा? 10 की पावर माइनस फोर्टीन के। और अगर ये इतना है तो आपको पता है बेटा पी के डब्ल्यू अगर मैंने यहाँ पर लिखना चाहूँ तो P K W equal to आपको पता है बेटा क्या हो जाता है, P H plus P O H, और वो कितना हो जाता है बेटा 14, है ना। ये 25 डिग्री पर डेटा है। पर अगर मैं नाइन-, 90 डिग्री पर डेटा की बात करता हूँ तो 90 डिग्री पर स्केल छोटा हो जाता है, 12 का स्केल हो जाता है। तो यहाँ से K W equal to ninety degree पर आता है बेटा H plus into O H minus कितना, 10 की पावर माइनस ट्वेल्व, और P K W equal to कितना आ जाता है बेटा P H plus P O H equal to कितना 12। तो टेम्परेचर बढ़ाने पर क्या हुआ वो आप लोग देख सकते हैं। टेम्परेचर बढ़ाने पर भी पानी न्यूट्रल ही रहेगा, जितना H प्लस होगा उतना ही क्या होगा बेटा OH माइनस, बस स्केल छोटा हो जाता है। 25 पर अगर 14 का स्केल था तो 90 डिग्री पर स्केल हो जाता है बेटा कितने का, 12 का। अब आपको पता है अगर पी एच सेवन है तो न्यूट्रल होगा, 25 डिग्री पर बात कर रहे हैं हम लोग। पी एच 7 से कम है तो सॉल्यूशन एसिडिक होगा, 7 से ज़्यादा है तो सॉल्यूशन कैसा होगा, बेसिक होगा। लेकिन 90 डिग्री पर बात करें तो 12 का स्केल हो गया, तो 6 पर कैसा हो जाएगा बेटा, न्यूट्रल। इसी तरह से 6 से कम पर एसिडिक, 6 से ज़्यादा पर बेसिक। क्लियर है। अगर आपके पास कॉन्जुगेट एसिड बेस पेयर है, कॉन्जुगेट एसिड बेस पेयर है, जैसे मैंने यहाँ पर लिखा, मान लीजिए आपके पास एक एसिड है HOCl, इसका कॉन्जुगेट बेस क्या होगा बेटा, H प्लस निकाल तो क्या बनेगा, OCl माइनस. तो अगर ये एसिड है तो इसका कॉन्जुगेट बेस है, क्लियर है। तो अगर आपके पास एसिड के लिए क्या डिफाइन होगा बेटा, Ka, और इसके लिए क्या डिफाइन होगा, Kb। तो कॉन्जुगेट एसिड बेस पेयर के लिए क्या होता है बेटा, Ka इंटू के बी कितना होता है, Kw के बराबर होता है। और Kw आप लोग जानते हैं कितना होता है, 10 की पावर माइनस फोर्टीन। ये फॉर्मूला केवल कॉन्जुगेट एसिड बेस पेयर के लिए लगता है बेटा। Ka इंटू के बी किसके बराबर होता है, Kw बराबर 10 की पावर माइनस फोर्टीन। इसी तरह से क्या हो जाएगा, P K plus P K B बराबर कितना हो जाएगा बेटा, पी के डब्ल्यू, जो कि किसके बराबर है, 14 के। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं बेटा pH calculation of different type of solution. अब जैसे मैं यहां पर क्या कर रहा हूं बेटा, स्ट्रॉन्ग एसिड को मिक्स कर रहा हूं, या फिर स्ट्रॉन्ग बेसिस को मिक्स कर रहा हूं, या फिर एसिड और बेस को मिक्स कर रहा हूं, तो क्या होगा, है ना।
तो हमने मिक्स किया बेटा pH of mixture of two strong acid, दो स्ट्रॉन्ग एसिड को मिक्स कर दिया। जैसे मान लीजिए मैंने HCl और HNO3 को मिक्स कर दिया ना। अब फर्स्ट जो एसिड है उसका नॉर्मलिटी N1 और वॉल्यूम V1 है, और सेकंड जो स्ट्रॉन्ग एसिड है उसका नॉर्मलिटी N2 और वॉल्यूम कितना है बेटा V2। तो आपके पास दो स्ट्रॉन्ग एसिड थे, इसका normality volume N1 V1, इसका कितना हो गया बेटा N2 V2। अब दोनों को क्या कर दिया बेटा मैंने मिला दिया। अब दोनों को जब मैंने मिलाया तो जो सॉल्यूशन बना है उस सॉल्यूशन का जो नॉर्मलिटी होगा वो कितना होगा बेटा, वो होगा N equal to N one V one plus N two V two upon जो टोटल वॉल्यूम होगा क्या V one plus V two. अब मुझे बताओ जो आपने मिलाया वो एसिड है ना, एसिड है तो जो कंसंट्रेशन आएगी वो किसकी आएगी बेटा, H plus ion की, और H plus आ गए तो आप लोग पीएच निकाल सकते हैं ना। इसी तरीके से अगर स्ट्रॉन्ग बेसेज को मिला देंगे तो फॉर्मूला सेम ही रहेगा, बस बेस को मिलाया तो अब जो कंसंट्रेशन आएगी बेटा वो किसकी देगा, OH माइनस की, उससे क्या आ जाएगा बेटा पीओएच, और पीओएच आ गया तो अगर पीएच निकालने को बोला गया तो आपको पता है पीएच प्लस पीओएच कितना होता है बेटा 14, तो आप लोग कैलकुलेट कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर मैं एसिड और बेस मिलाता हूं तो आपको पता है जब बेटा एसिड और बेस मिलाते हैं तो एसिड और बेस आपस में एक दूसरे को क्या करते हैं बेटा, न्यूट्रलाइज करते हैं। और एसिड और बेस एक दूसरे को अगर आपस में न्यूट्रलाइज करेंगे तो क्या होगा, प्लस की जगह आएगा माइनस। अच्छा जब मैंने एसिड और बेस मिलाया, मान लो 10 एम एल एसिड मिलाया, 10 एम एल बेस मिलाया, तो वॉल्यूम तो 20 हो गया ना, बस आपस में न्यूट्रलाइज कर रहे हैं ना। तो यहाँ पर देखो अगर मैं एसिड और बेस को मिला रहा हूँ और मान लो एसिड के ग्राम इक्विवेलेंट ज़्यादा है, तो एसिड के ग्राम इक्विवेलेंट अगर ज़्यादा है तो सॉल्यूशन कैसा होगा बेटा, एसिडिक। अगर बेस के ग्राम इक्विवेलेंट ज़्यादा है तो कैसा होगा, बेसिक। फॉर्मूला क्या बनेगा, अगर एसिड के ज़्यादा है, मान लीजिए N one V one acid के हैं और एन टू we to किसके हैं बेटा, बेस के, तो यहाँ पर मिलाने के बाद जो टोटल सॉल्यूशन की नॉर्मेलिटी आएगी, कंसंट्रेशन आएगी, वो कितनी आएगी, N one V one minus N two V two upon V one plus V two. Volume तो ऐड ही होगा ना। एसिड के ज़्यादा है तो ये एच प्लस दे देगा, और बेस के ज़्यादा है अगर ग्राम इक्विवेलेंट ज़्यादा है तो क्या दे देगा बेटा, ओ एच माइनस। अगर दोनों स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस के ग्राम इक्विवेलेंट बराबर है तो सॉल्यूशन न्यूट्रल हो जाएगा और पीएच कितनी आ जाएगी बेटा, 7। अगर आपसे बेटा दो वीक एसिड की स्ट्रेंथ को कंपेयर कराता है, सुन लो बेटा, दो वीक एसिड की स्ट्रेंथ को क्या कराता है, कंपेयर। वीक एसिड की बात कर रहे हैं ना, तो वीक एसिड के लिए भी मैं पढ़कर आया H प्लस इक्वल टू होता है बेटा सी अल्फा या फिर under root K A into C. तो यहाँ पर दो एसिड की स्ट्रेंथ को कंपेयर करा रहा है तो दोनों को डिवाइड कर दो, C one alpha one upon C two alpha two या फिर under root K one C one upon K two C two. कई बार ये कंसंट्रेशन सेम दे दे तो कैंसिल हो जाएगा, है ना। तो दो वीक एसिड की रिलेटिव स्ट्रेंथ का मतलब है उनके H plus ion को कंपेयर करना। तो बच्चों नेक्स्ट टॉपिक अपना आता है सॉल्ट हाइड्रोलिसिस, और ये Equilibrium चैप्टर का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। हमें पता है बेटा सॉल्ट जो होता है वो चार तरह से बन सकता है। यहाँ पर आप लोग देखें, पहले में एसिड वीक है और बेस स्ट्रॉन्ग है, सेकंड वाले में स्ट्रॉन्ग एसिड है और बेस क्या है बेटा वीक है, थर्ड वाले में दोनों ही वीक है और फोर्थ वाले में दोनों ही स्ट्रॉन्ग है। अब जो एक सोल्ट होता है बेटा वो जैसे मैंने लिया NaCl, इसमें एक तो कैटायन है बेटा, एक एनायन पार्ट है। तो जो कैटायन वाला पार्ट होता है बेटा वो आता है बेस से, और जो एनायन वाला पार्ट आता है बेटा वो कैसा आता है, एसिड से। क्लियर है? अगर आपके पास एक स्ट्रॉन्ग एसिड और एक स्ट्रॉन्ग बेस का सोल्ट है, जैसे मैं डी, डी वाले की बात कर रहा हूँ, स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस का सोल्ट है, तो बेटा इसका हाइड्रोलिसिस नहीं होता है। अगर मैं NaCl को पानी में डालता हूँ तो इसका हाइड्रोलिसिस नहीं होगा। पीएच कितना होगा बेटा, सेवन। एक सोल्ट में उस ही पार्ट का हाइड्रोलिसिस होता है जो वीक से आता है। एक सोल्ट में उस ही पार्ट का हाइड्रोलिसिस होता है जो वीक से आता है। अब यहां पर देखो बेटा, पहले वाले सोल्ट में कौन वीक है बेटा, एसिड। जो भी वीक होता है उसी का डिसोसिएशन कांस्टेंट डिफाइन होता है। तो यहां पर क्या डिफाइन होगा, के। तो सेकंड वाले में बेस वीक है तो क्या डिफाइन होगा बेटा, के बी। और थर्ड वाले में दोनों ही वीक है तो क्या डिफाइन होंगे, के और के बी। डिसोसिएशन कांस्टेंट किसके लिए डिफाइन होंगे, जो वीक होंगे, है ना। तो यहां पर देखिए इस सोल्ट में कौन वीक है बेटा, एसिड। एसिड से कौन आता है बेटा, एनायन। एसिड से एनायन, तो इसलिए हाइड्रोलिसिस को बोल दिया एनायनिक हाइड्रोलिसिस। यहां पर बताओ कौन वीक है बेटा, बेस, वीक बेस है सेकंड वाले में, और बेस से क्या आता है बेटा, बेस से आता है कैटायन, तो इसलिए हाइड्रोलिसिस को क्या बोलते हैं बेटा, कैटायनिक हाइड्रोलिसिस। और यहाँ पर दोनों ही वीक से आ रहे हैं तो इसलिए क्या बोलते हैं, कैटायनिक एनायनिक हाइड्रोलाइसिस, है ना, बोथ। के एच अगर हम लोगों को लिखना है तो के एच कैसे लिखूंगा बेटा, के एच इक्वल टू क्या करना है आप लोगों को, के डब्ल्यू अपॉन जो भी वीक का है डिसोसिएशन कांस्टेंट उसको नीचे फेंक दो के डब्ल्यू के, है ना। तो यहाँ पर बताओ क्या डिफाइन हो रहा था फर्स्ट वाले में, सोल्ट में के डिफाइन हो रहा था, तो के एच क्या हो गया, K W by K. Second वाले की अगर मैं बात करता हूं तो वीक बेस है, के बी डिफाइन हो रहा है, तो के एच कितना हो गया, के डब्ल्यू बाय के बी। और थर्ड वाले सोल्ट में बेटा दोनों ही वीक हैं तो के और के बी दोनों डिफाइन होंगे, तो के एच कितना आ गया, K W by K A into K B. Next अगर मैं बात करता हूं डिग्री ऑफ हाइड्रोलिसिस की, के एच तो हो गया बेटा हाइड्रोलिसिस कांस्टेंट है ना, और एच हो गया degree of hydrolysis. Degree of hydrolysis का फॉर्मूला होता है under root K H by C, under root K H by C, under root K H by C. तो के एच की वैल्यू लिख सकते हो, के एच कितना था बेटा पहले वाले में, K W by K A into C हो गया। सेकंड वाले में क्या हो गया, under root K W by K B into C. एक चीज जो आप लोगों को याद रखना है, अगर एक सोल्ट आपके पास है और दोनों ही वीक हैं, एक सोल्ट में दोनों ही वीक हैं, तो जो उसका डिग्री ऑफ हाइड्रोलिसिस होता है बेटा वो कंसंट्रेशन पर डिपेंड नहीं करता है। तो डिग्री ऑफ हाइड्रोलिसिस यहाँ पर कितना आएगा बेटा, केवल अंडर रूट के एच, और अंडर रूट के एच आएगा तो यहाँ पर कितना हो गया, under root K W upon K A into K B. Clear है? तो यहाँ पर दो क्वेश्चन बन सकते हैं बेटा। पहला, स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस से बने हुए सोल्ट का हाइड्रोलिसिस नहीं होता है। सेकंड, कि जो वीक एसिड और वीक बेस का जो सोल्ट होता है उसका जो डिग्री ऑफ हाइड्रोलिसिस होता है या पीएच होता है वो कंसंट्रेशन पर डिपेंड नहीं करता है। और लास्ट पीएच के फॉर्मूले, अगर आपके पास एसिड वीक है तो के डिफाइन होगा, के डिफाइन होगा तो पीएच का फॉर्मूला क्या बनता है बेटा, seven plus half P K A plus half log C. K define हो रहा है तो प्लस प्लस करते जाओ, है ना, सॉल्ट के फॉर्मूले में।
सेकंड वाले में वीक बेस है सोल्ट में, तो के बी डिफाइन हो रहा है, तो पीएच का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, seven minus half P K B minus half log C. K B define हो रहा है सोल्ट में तो माइनस माइनस करते जाओ, है ना, लर्न करने का तरीका है। और थर्ड वाले में बताओ के भी डिफाइन हो रहा है और के बी भी डिफाइन हो रहा है, तो के के साथ प्लस आ जाएगा और के बी के साथ माइनस, और कंसंट्रेशन पर डिपेंड करेगा ही नहीं, तो फॉर्मूला बन गया पीएच का seven plus half P K A minus half P K B. Next बात करते हैं बफर Solution की, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। बफर Solution की अगर हम लोग बात करें बेटा, तो हमारा जो ब्लड होता है वो एक बफर Solution है। बफर Solution क्या होता है, जो पीएच चेंज को रजिस्ट करता है। अगर मैं स्मॉल अमाउंट में एसिड बेस लूं तो पीएच चेंज नहीं होनी चाहिए, अगर मैं डाइल्यूट करता हूं तो भी पीएच चेंज नहीं होनी चाहिए, और लॉन्ग स्टैंडिंग के बाद भी पीएच चेंज नहीं होनी चाहिए। दो तरह के बफर होते हैं यहाँ पर, एसिडिक बफर और बेसिक बफर। एसिडिक बफर क्या होता है, अगर आपके पास वीक एसिड है और इसी वीक एसिड का कॉन्जुगेट बेस के साथ बना हुआ, इसी वीक एसिड का क्या है बेटा, कॉन्जुगेट बेस है, या फिर कह सकते हैं इसी वीक एसिड का स्ट्रॉन्ग बेस के साथ बना हुआ सोल्ट है ना, तो ये वीक एसिड है और ये इसी वीक एसिड का स्ट्रॉन्ग बेस के साथ बना हुआ क्या है बेटा, वीक एसिड का स्ट्रॉन्ग बेस के साथ बना हुआ क्या है बेटा, सोल्ट, तो इसे बोलते हैं एसिडिक बफर। एसिडिक बफर का जो पीएच होता है बेटा वो कितना होता है, P K A plus log concentration of salt upon concentration of weak acid. इस इक्वेशन को बेटा हेंडरसन हेजलबोल्च इक्वेशन भी बोलते हैं। बेसिक बफर क्या हो जाएगा इसी तरीके से बेटा, वीक बेस और इसी वीक बेस का स्ट्रॉन्ग एसिड के साथ बना हुआ सोल्ट, तो यहाँ पर पीओएच कितना आ जाएगा बेटा, P K B plus log concentration of salt upon concentration of weak base. एक चीज बफर में आपको याद रखना है बेटा, जो एसिडिक बफर होता है उसका पीएच सात से कम, सात या सात से ज़्यादा कुछ भी हो सकता है। बेसिक बफर का पीएच सात से कम, सात या सात से ज़्यादा कुछ भी हो सकता है। तो बफर में ऐसा मत देखना कि एसिडिक बफर है तो पीएच सात से कम ही आएगा, नहीं। अगर एसिडिक Solution है तो पीएच सात से कम होगा, लेकिन अगर एसिडिक बफर है तो पीएच कुछ भी हो सकता है ना, सात से कम, सात या सात से ज़्यादा कुछ भी हो सकता है। नेक्स्ट बात करते हैं सोल्युबिलिटी प्रोडक्ट की। तो सोल्युबिलिटी प्रोडक्ट कैसे निकालते हैं, जैसे मान लीजिए बेटा मेरे पास कोई सोल्ट है, जैसे मान लीजिए H G C L two है ना, स्पेरिंगली सोल्यूबल सोल्ट है, स्पेरिंगली सोल्यूबल सोल्ट। तो यहाँ पर देखो कैटायन तो मेरे पास एक है और एनायन बच्चों कितने मेरे पास दो हैं, तो जितना कैटायन है उतना वन एस लिख लो, वन एस कैटायन। एनायन कितने हैं बेटा दो, तो यहाँ पर मैं क्या लिख दूंगा टू एस। तो जब आपको के एस पी लिखना है, के एस पी लिखना है बेटा सोल्युबिलिटी प्रोडक्ट लिखना है, तो मैंने क्या किया, कैटायन कितना था एक, तो वन एस लिखा, एनायन कितना था दो, तो कितना लिखा टू एस। तो अगर आपको सोल्युबिलिटी प्रोडक्ट लिखना है तो किस तरीके से लिखोगे, वन एस की पावर वन जितना है ना, टू एस है तो टू एस की पावर कितना कर दोगे टू। अगर ये थ्री एस होता, तीन एनायन होते तो थ्री एस की पावर कितना हो जाएगा थ्री, तो के एस पी इक्वल टू कितना हो जाएगा बेटा यहाँ से फोर एस क्यूब। क्लियर है? तो यहाँ से इस तरीके से सोल्युबिलिटी प्रोडक्ट निकाल सकते हैं। एक और आप लोग ले लीजिए यहाँ पर, जैसे मान मैंने मान लीजिए ए एल ओ एच का होल थ्राइज यहाँ पर लिया मैंने, तो कैटायन कितना है बेटा यहाँ पर एक, तो यहाँ पर वन एस लिख दिया। एनायन कितने है बेटा यहाँ पर थ्री एस, एस को बोलते हैं बेटा सोल्युबिलिटी है ना, और के एस पी होता है सोल्युबिलिटी प्रोडक्ट, कितना हो जाएगा वन एस की पावर वन और थ्री एस की पावर क्यूब। तो इसको आप लोग सोल्व कर सकते हैं ट्वेंटी सेवन एस की पावर फोर। क्लियर? यहाँ पर क्यू और के की कंडीशन में आप लोगों को बता ही चुका हूं कि फॉरवर्ड रिएक्शन जानी है या फिर बैकवर्ड रिएक्शन जानी है, ये आप लोग कर सकते हैं।
<clears throat> नेक्स्ट चैप्टर की बात करते हैं हम लोग बेटा Solution की। Solution चैप्टर में आप लोगों ने पढ़ा है बेटा हेनरी लॉ। हेनरी लॉ क्या बताता है बेटा? Solubility of gas in liquid. Henry law का फॉर्मूला क्या होता है बेटा? P equal to K H into X gas, K H into X gas. अब यहां पर क्या होगा बेटा, अगर मैं टेम्परेचर इंक्रीज करता हूं तो गैस का जो हेनरी कांस्टेंट होता है ना बेटा वो इंक्रीज होता है, और जैसे जैसे गैस का हेनरी कांस्टेंट इंक्रीज होगा जो सोलिबिलिटी होगी गैस की वो क्या होती जाएगी बेटा? डिक्रीज। जैसे मैंने यहाँ पर दो गैस लिखी, एक गैस ए और एक गैस बी। मान लीजिए एक का हेनरी कांस्टेंट मैंने कितना दिया बेटा? 5, और एक का हेनरी कांस्टेंट मैंने दिया 7। मैंने पूछा कौन सी गैस ज़्यादा सोल्यूबल होगी जिसका हेनरी कांस्टेंट कम होगा, तो कौन सी गैस ज़्यादा सोल्यूबल होगी बेटा? ए। क्लियर। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं बेटा स्कूबा डाइवर्स जो गोताखोर होते हैं सी वाटर में अंदर जाते हैं, तो वो जो एयर टैंक्स लेकर जाते हैं उस एयर टैंक्स में जो एयर होती है उसको डाइल्यूट किया जाता है बेटा हीलियम से। किससे डाइल्यूट किया जाता है? हीलियम। कितना परसेंट? 11.7%, 11.7%। ऑक्सीजन क्या होती है, कैसे याद रखोगे? ऑक्सीजन का मोलर मास होता है बेटा ऑलमोस्ट, अ, 32, तो ये जो परसेंटेज है वो ऑलमोस्ट 32 के आसपास ही, 32.1। तो ऑक्सीजन हो गया 32.1, हीलियम हो गया 11.7, बचा हुआ क्या हो जाएगा बेटा? नाइट्रोजन। कितना? 56.2। अगर मैं राउल्ट लॉ की बात करूं लिक्विड लिक्विड Solution के लिए, तो राउल्ट लॉ ने क्या कहा था, जो पार्शियल प्रेशर ऑफ ए है वो कितना होगा बेटा? पी नोट ए एक्स ए। जो पार्शियल प्रेशर ऑफ बी होगा वो कितना होगा बेटा? P naught B X B. तो टोटल प्रेशर ऑफ Solution जो हो जाता है वो कितना हो जाता है बेटा? P naught A X A plus P naught B X B. ये तब होगा जब दोनों लिक्विड कैसे हो बेटा? वोलेटाइल। दोनों लिक्विड कैसे हो? वोलेटाइल। तो जो Solution का वेपर प्रेशर आएगा वो आएगा P naught A X A plus P naught B X B. P naught A और पी नोट बी आपको पता है बेटा प्योर कंपोनेंट का वेपर प्रेशर है, और एक्स ए और एक्स बी क्या है बेटा? मोल फ्रैक्शन किसमें? लिक्विड फेस में। अगर मैं आइडियल Solution की बात करता हूं तो आइडियल Solution वो होता है जो राउल्ट लॉ को फॉलो करता है, मतलब P equal to P naught X A और P B equal to P naught B X B को फॉलो करे। अब राउल्ट लॉ क्या होता है, जैसे यहाँ पर मैंने क्या किया बेटा, यहाँ पर मान लीजिए सोलवेंट है और ये मान लीजिए सोल्यूट है, तो जितना इंटरेक्शन अगर आपके पास सोलवेंट सोलवेंट में है उतना इंटरेक्शन अगर सोल्यूट सोल्यूट में है और उतना ही इंटरेक्शन उनको मिलाने के बाद है, तो इसका मतलब वो Solution कैसा है बेटा? आइडियल Solution है। आइडियल Solution के लिए डेल्टा एच हो या डेल्टा वी मिक्सचर हो वो कितना होता है बेटा? जीरो होता है। एंट्रोपी चेंज कितना कैसा होता है बेटा? पॉजिटिव। और जो डेल्टा जी है वो कैसा होता है बेटा? नेगेटिव। Solution आइडियल हो या नॉन आइडियल हो, दो चीजें कॉमन होती है बेटा, आइडियल हो या नॉन आइडियल, दो चीजें क्या होती है कॉमन। पहला डेल्टा एस दोनों के लिए पॉजिटिव होता है और डेल्टा जी दोनों के लिए कैसा होता है बेटा? नेगेटिव। अगर आइडियल Solution है तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ऑलमोस्ट बराबर होंगे, तो आप देखो बेंजीन और टोलुइन लगभग सेम प्रॉपर्टीज है तो अट्रैक्शन भी सेम होंगे। हेक्सेन और heptane, C two H five B R and C two H five I, ये कैसा Solution बनाते हैं बेटा? आइडियल Solution जो राउल्ट लॉ को फॉलो करते हैं। नॉन आइडियल Solution जो राउल्ट लॉ को फॉलो नहीं करते हैं, दो तरह के होते हैं जो राउल्ट लॉ से पॉजिटिव डेविएशन शो करते हैं। पॉजिटिव डेविएशन शो करने का मतलब होता है कि जो वेपर प्रेशर है वो राउल्ट के फॉर्मूले से जितना आया उससे क्या आना चाहिए? ज्यादा आना चाहिए। तो अगर प्रेशर ज्यादा आ रहा है तो पॉजिटिव डेविएशन, वेपर प्रेशर कम आ रहा है तो कौन सा डेविएशन? नेगेटिव डेविएशन। तो राउल्ट के फॉर्मूले से जितना निकाला और जो एक्सपेरिमेंट से निकाला, तो एक्सपेरिमेंट से राउल्ट के फॉर्मूला को फॉलो करके मान लीजिए मेरा वेपर प्रेशर आया 50 और जब मैंने एक्सपेरिमेंट किया तो कितना आ रहा है 60, तो राउल्ट के फॉर्मूले से ज़्यादा आ रहा है ना 60, तो इसका मतलब कौन सा डेविएशन शो कर रहा है बेटा, positive deviation. Force of attraction between solvent solvent solute solute is greater than solute solvent. अगर पॉजिटिव डेविएशन है तो बेटा डेल्टा एच हो, डेल्टा वी हो या डेल्टा एस हो, वो कैसे होते हैं, पॉजिटिव, लेकिन डेल्टा जी कैसा होता है, नेगेटिव। ये तो दोनों मैंने बता दी, आइडियल सॉल्यूशन हो या फिर नॉन आइडियल सॉल्यूशन हो, दोनों के लिए सेम होगा। डेल्टा एस पॉजिटिव और डेल्टा जी कैसा, negative. Examples very very important बेटा। अगर अल्कोहल को पानी में डालता हूं तो पॉजिटिव डेविएशन शो करेगा। एसीटोन प्लस अल्कोहल और acetone plus C H two, example अच्छे से याद करना, पॉजिटिव डेविएशन के तीन एग्जाम्पल याद करवा रहा हूँ। अल्कोहल को पानी में डाला, अल्कोहल को एसीटोन में डाला, या फिर एसीटोन प्लस सी एच टू, ये कैसे डेविएशन है, पॉजिटिव। नेगेटिव डेविएशन में बेटा क्या हो जाएगा, वेपर प्रेशर आउटफ्लो से जो आ रहा है उससे कम हो जाएगा, जो force of attraction between solute और सॉल्वेंट है वो बढ़ जाएगा। डेल्टा एच और डेल्टा वी अगर नेगेटिव डेविएशन है तो नेगेटिव आएंगे, और डेल्टा एस और डेल्टा जी तो आपको पता है सभी के लिए सेम ही होंगे, जो आइडियल के होंगे वही नॉन आइडियल के होंगे। नेगेटिव डेविएशन के एग्जांपल क्या है, अगर मैं एसिड को पानी में डाल दूं, अल्कोहल को पानी में डाल दूं तो पॉजिटिव डेविएशन है, और एसिड को पानी में डाल दिया, एच एन ओ थ्री को पानी में डाल दिया तो क्या हो गया, negative deviation. Acetone plus chloroform और फिनोल प्लस एनिलीन, ये किसके एग्जाम्पल है बेटा, नेगेटिव डेविएशन के। नेक्स्ट कोलिगेटिव प्रॉपर्टी की बात करते हैं कि बेटा कोलिगेटिव प्रॉपर्टी क्या होती है। कोलिगेटिव प्रॉपर्टी वो होती है जो नंबर ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल पर डिपेंड करती है ना, नंबर ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल पर डिपेंड करती है। सबसे पहला आप लोग पढ़ गए relative lowering in vapour pressure, क्या होता है, P naught A minus P S upon P naught A equal to I into mole fraction of solute. I क्या होता है बेटा, वो वॉन्ट ऑफ फैक्टर आप लोग पढ़कर आए हैं, हर फॉर्मूले के साथ आई लगाएं जरूर ताकि आप लोग आई अप्लाई करना ना भूलें एग्जाम में, है ना। आई क्या होता है, वॉन्ट ऑफ फैक्टर, वो अभी हम लोग देखेंगे, है ना। तो relative lowering vapour pressure P naught A minus P S upon P naught A equal to I into mole fraction of solute. Elevation in boiling point delta T B equal to क्या होता है बेटा, I into K B into M. M क्या होता है, molality. Depression in freezing point delta T F equal to क्या होता है बेटा, I into K F into M. और जो ऑस्मोटिक प्रेशर होता है बेटा वो क्या होता है, pi equal to I C R T. एक क्वेश्चन यहां पर बन सकता है बेटा, जो पॉलीमर्स होते हैं, जो पॉलीमर्स होते हैं, अगर आप लोगों को पॉलीमर्स हुए, प्रोटीन्स हुए, उनके मॉलिक्यूलर मास अगर आपको डिटरमाइन करने हैं तो इन चारों में से कौन सा मेथड यूज करेंगे, तो आप लोग बोलोगे सर ऑस्मोटिक प्रेशर मेथड। अगर आप लोगों को पॉलीमर्स के मॉलिक्यूलर मास अगर आपको निकालने हैं तो कौन सा मेथड सबसे बेस्ट है, वो है ऑस्मोटिक प्रेशर मेथड। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं टाइप ऑफ सॉल्यूशन की। अगर बोला है आइसोटोनिक सॉल्यूशन, आइसोटोनिक सॉल्यूशन क्या होते हैं, जिन सॉल्यूशन के ऑस्मोटिक प्रेशर क्या हो बेटा बराबर, तो आइसोटोनिक होगा। जिसका ज्यादा होता है ऑस्मोटिक प्रेशर वो हाइपर होगा, और जिसका कम होता है वो कैसा होता है, हाइपोटोनिक सॉल्यूशन, है ना। वॉन्ट ऑफ फैक्टर की अगर मैं बात करूं आई की, तो वॉन्ट ऑफ फैक्टर क्या होता है, observed colligative property upon theoretical colligative property.
या फिर क्या होता है theoretical molecular mass upon observed molecular mass, दोनों में डिफरेंस है बेटा। अगर कोलिगेटिव प्रॉपर्टी की बात करूं तो ऑब्जर्व्ड अपॉन थ्योरेटिकल है, और मॉलिक्यूलर मास की बात करूं तो क्या है बेटा, थ्योरेटिकल अपॉन ऑब्जर्व्ड। अगर मैं अल्फा की बात करता हूं डिग्री ऑफ डिसोसिएशन की, तो अल्फा क्या आता है बेटा, I minus one upon N minus one, I want factor है। अगर मैं एसोसिएशन की बात करूं तो अल्फा कितना आता है, इसको याद करने से अच्छा है आप लोग याद कर लें या फिर कर लें I minus one upon one upon N minus one, तो ये याद करना ज़्यादा आसान है। डिसोसिएशन में क्या है बेटा, alpha I minus one upon N minus one, और एसोसिएशन में क्या हो जाएगा, एन की जगह वन बाई एन हो जाएगा ना। अगर ना डिसोसिएशन हो रहा है ना ही एसोसिएशन हो रहा है, जैसे मान लीजिए मैं ग्लूकोज को पानी में डालता हूं तो अगर हंड्रेड मॉलिक्यूल ग्लूकोज के डालें तो वो हंड्रेड ही रहेंगे, है ना। तो अगर ना डिसोसिएशन हो रहा है ना ही एसोसिएशन हो रहा है तो आई की वैल्यू कितनी होगी बेटा, वन। अगर डिसोसिएशन हो गया, मान लो NaCl को पानी में डाला तो टूट जाएगा ना, तो डिसोसिएशन हो गया तो नंबर ऑफ पार्टिकल क्या हो जाएंगे, ज़्यादा, और नंबर ऑफ पार्टिकल अगर ज़्यादा हो रहे हैं तो आई की वैल्यू एक से क्या हो जाएगी बेटा, ज़्यादा। तो वॉन्ट हॉफ फैक्टर एक से ज़्यादा होगा कब, डिसोसिएशन केस में। और एसोसिएशन हो रहा है, जैसे मैंने एसिटिक एसिड को बेटा बेंजीन में डाल दिया, तो एसिटिक एसिड को जब बेंजीन में डालते हैं तो वो बनाता है डाइमर, एसोसिएट हो जाता है, दो मॉलिक्यूल मिलकर एक मॉलिक्यूल बना रहा है। तो जब एसोसिएशन होगा तो नंबर ऑफ पार्टिकल क्या हो जाएंगे बेटा, कम, और नंबर ऑफ पार्टिकल कम हो रहे हैं तो आई की वैल्यू एक से क्या होगी, कम हो जाएगी। और एसोसिएशन केस में बोला ही आई की वैल्यू एक से कम हो जाएगी, तो कौन सा मॉलिक्यूलर मास ज़्यादा हो जाएगा बेटा, ऑब्जर्व्ड मॉलिक्यूलर मास, है ना। कोलिगेटिव प्रॉपर्टी किस पर डिपेंड करती है बेटा, नंबर ऑफ पार्टिकल पर। नंबर ऑफ पार्टिकल ज़्यादा है तो कोलिगेटिव प्रॉपर्टी ज़्यादा होगी, नंबर ऑफ पार्टिकल कम है तो कोलिगेटिव प्रॉपर्टी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। नेक्स्ट चैप्टर की बात करते हैं बेटा Electrochemistry. Electrochemistry में सबसे पहले हम लोग बात करते हैं बेटा इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की। तो अगर आप लोगों को ई सेल निकालना है, इलेक्ट्रोड सेल पोटेंशियल निकालना है ना, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल जैसे आप लोग जानते हैं बेटा, एक तो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल होता है और एक क्या होता है बेटा, रिडक्शन पोटेंशियल। अगर मान लीजिए जैसे आपके पास लिथियम है, लिथियम का रिडक्शन पोटेंशियल होता है बेटा माइनस थ्री पॉइंट जीरो फाइव, तो उसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल का मैग्नीट्यूड तो सेम ही होगा, वही जो होगा, बस साइन चेंज हो जाएगा। तो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल कितना हो जाएगा बेटा, प्लस थ्री पॉइंट जीरो फाइव। मतलब रिडक्शन पोटेंशियल और ऑक्सीडेशन पोटेंशियल का मैग्नीट्यूड क्या होगा बेटा, सेम होगा, बस साइन क्या होंगे, अपोजिट होंगे, है ना। अगर आपको सेल पोटेंशियल निकालना है तो सेल पोटेंशियल कैसे निकालते हैं बेटा, E naught cathode minus E naught anode. जब ये E naught cathode minus E naught anode का फॉर्मूला यूज कर रहे होंगे तो दोनों में यहाँ पर आप जो पोटेंशियल रख रहे होंगे वो कौन सा रख रहे होंगे बेटा, रिडक्शन पोटेंशियल, है ना, रिडक्शन पोटेंशियल। कुछ ना बोला जाए तो कौन सा पोटेंशियल रखना है हमेशा, रिडक्शन पोटेंशियल। तो सेल पोटेंशियल होता है E naught cathode minus E naught anode, और यहाँ पर कौन सा रख रहे होंगे बेटा, केवल रिडक्शन पोटेंशियल, है ना। गिब्स एनर्जी चेंज क्या होता है, minus N F E cell, और अगर डेल्टा जी नोट निकालना है तो delta G naught equal to कितना हो जाता है बेटा, minus N F E naught cell, standard condition पर इतना हो जाता है ना। नेक्स्ट इक्वेशन की बात करें, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बेटा, बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से अपने एग्जाम में पूछे गए हैं, तो इस इक्वेशन को अच्छे से याद करें। ई सेल इक्वल टू हो जाता है बेटा E naught cell minus zero point zero five nine one upon N log Q. N क्या है बेटा? एन जितने भी इलेक्ट्रॉन्स रिएक्शन में क्या हो रहे होंगे बेटा, ट्रांसफर हो रहे होंगे, है ना। अगर आपकी रिएक्शन Equilibrium पर है, अगर आपकी रिएक्शन Equilibrium पर है तो Equilibrium पर आपको पता है बेटा ई सेल कितना होता है, जीरो, और क्यू क्या हो जाता है, के। तो फॉर्मूला आप लोग बना सकते हैं। तो नर्न्स्ट इक्वेशन का आपको फॉर्मूला याद है, E cell equal to E naught cell minus zero point zero five nine one upon N log Q. अगर Equilibrium पर है तो ई सेल जीरो कर दो और क्यू को क्या लिख दो, के। तो अगर जो भी पूछा गया वो आप लोगों से आ जाएगा ना। नेक्स्ट कंसंट्रेशन सेल की अगर मैं बात करता हूं तो कंसंट्रेशन सेल क्या होता है, ऐसा सेल जिसमें दोनों इलेक्ट्रोड सेम हो, एनोड वाला भी और कैथोड वाला भी, दोनों इलेक्ट्रोड भी सेम हो, इलेक्ट्रोलाइट भी सेम हो, लेकिन उनकी कंसंट्रेशन क्या हो बेटा, अलग अलग हो। जैसे मैंने यहाँ पर इलेक्ट्रोलाइटिक कंसंट्रेशन सेल यहाँ पर दिया हुआ है, यहाँ पर देखो एनोड किसका है, जिंक का, और आयन कौन सा है, Z N plus two. Cathode भी किसका है, जिंक का, और किसमें डिप है बेटा, जेड एन प्लस टू में, लेकिन कंसंट्रेशन दोनों की क्या है, अलग अलग, सी वन और सी टू। तो अगर आपके पास इलेक्ट्रोड भी सेम है, इलेक्ट्रोलाइट भी सेम है, लेकिन दोनों की कंसंट्रेशन अलग अलग है, तो ऐसे सेल को बोलते हैं बेटा कंसंट्रेशन सेल। अब मुझे बताओ ई नोट सेल निकालना मैंने आपको बताया था, ई नोट सेल कैसे निकलता है बेटा, E naught cathode minus E naught anode. अब कैथोड और एनोड दोनों ही बताओ सेम है, जिंक का है, तो दोनों की वैल्यू सेम होगी, तो ई नोट सेल कितना आ जाएगा बेटा, जीरो। तो कंसंट्रेशन सेल में ई नोट सेल कितना आता है बेटा, जीरो। तो अगर कंसंट्रेशन सेल का क्वेश्चन हुआ और आपको ई सेल निकालना है तो ई नोट सेल तो बेटा वहां पर कितना ही आ जाएगा, जीरो। तो बाकी बचा हुआ फॉर्मूला आप लोग कर सकते हैं ना। कंसंट्रेशन सेल में एक चीज याद रखें, अगर आपको सेल को स्पॉन्टेनियस बनाना है, क्या बनाना है, स्पॉन्टेनियस, तो ज्यादा कंसंट्रेशन वाले का कैथोड बनाए। तो यहां पर कैथोड देखो ये एनोड होता है बेटा और ये क्या होता है, कैथोड, क्लियर है। तो यहां पर अगर पूछा ये रिएक्शन स्पॉन्टेनियस कब होगी, जब C2 किससे ज्यादा हो, C1 से। कैथोड वाली कंसंट्रेशन क्या होनी चाहिए बेटा, ज्यादा किससे, एनोड वाली से। और अगर प्रेशर की टर्म में दिया हुआ है, प्रेशर की टर्म में दिया हुआ है तो कम प्रेशर वाले का क्या बनाना है बेटा, कैथोड। तो जैसे यहां पर अगर मैं बात करूं, ये तो क्या हो गया बेटा एनोड, और ये क्या हो गया बेटा कैथोड। तो अगर मैं P1 और P2 की बात करूं, अगर इस सेल को स्पॉन्टेनियस बनाना है, ये भी कंसंट्रेशन सेल है क्योंकि दोनों सेम है, हाइड्रोजन के ही है, तो यहां पर P1 और P2 में से क्या ज्यादा होना चाहिए बेटा, P1। तो कंसंट्रेशन सेल में ज्यादा कंसंट्रेशन वाले का कैथोड बनाओ और कम प्रेशर वाले का कैथोड बनाओ, तो रिएक्शन स्पॉन्टेनियस हो जाएगा ना। नेक्स्ट बात करते हैं इलेक्ट्रोलाइसिस की। तो इलेक्ट्रोलाइसिस में आपको जो डिपोजिशन का, कैटायन के डिपोजिशन का ऑर्डर है वो आप लोगों को यहाँ पर दिख रहा है, और एनायन के डिपोजिशन का ऑर्डर जो है वो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। नेक्स्ट बात करता हूँ फैराडे लॉ की। तो फैराडे लॉ क्या होता है बेटा, फैराडे फर्स्ट लॉ होता है W equal to Z I T, कि अगर मान लीजिए एक इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन है, है ना, उसमें से मैं अगर करंट पास कराता हूँ टी टाइम के लिए, तो जो आपका सब्सटेंस डिपॉजिट या लिबरेट होगा इलेक्ट्रोड पर, उसका जो अमाउंट होगा वो क्या होगा, W बराबर जेड क्यू, और क्यू बता आपको पता है बेटा चार्ज क्या होता है आई टी, तो W बराबर क्या हो जाएगा जेड आई टी, और जेड को बोलते हैं बेटा electrochemical equivalent, electrochemical equivalent. Z को क्या लिख सकते हैं बेटा, ये लिख सकते हैं E upon nine six five double zero, तो W बराबर क्या आ गया बेटा E I T upon nine six five double zero. जैसे जैसे चैप्टर कंप्लीट होता है बेटा, एक बार के लिए आप लोग पोज लें, है ना, एक चैप्टर के आपने अच्छे से फॉर्मूलाज को रिवाइज किए, फिर वापस से दूसरे पे, फिर तीसरे पे, फिर चौथे पर, इस तरीके से कर सकते हैं ना। सेकंड लॉ क्या कहता है, अगर आप लोग के पास दो इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन है और मान लो वो सीरीज में कनेक्ट है, सीरीज में कनेक्ट होंगे तो क्या होंगे बेटा, जो आपकी करंट हो वो सेम पास होगी ना। तो यहाँ पर क्या होगा बेटा, सेकंड लॉ क्या कहता है, जो ग्राम इक्विवेलेंट होंगे दोनों के क्या होंगे बराबर, W one by E one बराबर W two by E two. W directly proportional to क्या होता है ई, तो वो ग्राम इक्विवेलेंट क्या हो जाएंगे बेटा, बराबर हो जाएंगे ना। नेक्स्ट बात करते हैं बेटा कंडक्टेंस की। तो कंडक्टेंस क्या होता है बेटा जी, तो कंडक्टेंस क्या होता है, रेजिस्टेंस का क्या होता है बेटा रेसिप्रोकल, तो reciprocal of resistance is called conductance. इसी तरीके से अगर मैं कंडक्टिविटी की बात करूं तो कंडक्टिविटी क्या होता है बेटा, ये रेजिस्टिविटी का रेसिप्रोकल होता है, K equal to one by rho, rho क्या होता है रेजिस्टिविटी, तो जी होता है वन बाई आर, कप्पा क्या होता है कंडक्टिविटी क्या होता है बेटा वन बाई रो। अगर मैं इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी की बात करूं तो कितना होता है बेटा K into thousand by N, K into thousand by N. और मोलर कंडक्टिविटी की अगर मैं बात करूं तो कितना होता है बेटा K into thousand by M. तो इक्विवेलेंट पे नॉर्मेलिटी का डिवाइड होता है और मोलर कंडक्टिविटी में किसका डिवाइड होता है बेटा मोलरिटी का। क्लियर है। स्पेसिफिक कंडक्टेंस या कंडक्टिविटी बोल सकते हैं कप्पा, इसको आप लोग लिख सकते हैं one by R into L by A, one by R into L by A, L by A को बोलते हैं बेटा cell constant, cell constant. Clear है। तो जो स्पेसिफिक कंडक्टेंस होता है, जो कंडक्टिविटी होता है वो होता है one by R into L by A. अब वन बाई आर को क्या लिख दिया बेटा conductance into L by L by A क्या हो गया बेटा cell constant. Next Kohlrausch law की अगर मैं बात करूं तो कोलराउश लॉ बेटा जनरली बच्चों को मिसकंसेप्शन होता है कि वीक इलेक्ट्रोलाइट के लिए एप्लीकेबल होता है। मैं आपको बता दूं कोलराउश लॉ दोनों के लिए एप्लीकेबल होता है, स्ट्रॉन्ग हो या फिर वीक हो, दोनों के लिए क्या होता है बेटा एप्लीकेबल। अच्छा, ये जो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट का जो फॉर्मूला है ये मैंने यहाँ पर लिख दिया है, एक्चुअली में ये कोलराउश ने नहीं दिया। ये जो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट का फॉर्मूला है lambda M equal to lambda infinity M minus B root C, ये दिया था बेटा एच ओ डी ने। एच मीन्स क्या हो गया बेटा, ये डेबाय, ओनसागर और हकल। H means Huckel, O means Onsager, Onsager और डी मतलब क्या हो गया बेटा डेबाय, है ना। जो कोलराउश लॉ की अगर मैं बात करता हूं तो कोलराउश लॉ ने क्या कहा, जैसे मान लीजिए आपके पास M G C L two है, मान लीजिए आपके पास क्या है बेटा M G C L two, इसकी लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी जो होगी, लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी है ना, lambda zero M limiting molar conductivity, वो क्या हो गया बेटा, जो भी इसमें आयन है ना उनकी मोलर कंडक्टिविटी को क्या कर दो, ऐड कर दो। कितने आयन आ रहे, क्लोराइड कितने आ रहे हैं, दो आ रहे हैं, तो इसको दो से मल्टीप्लाई करो।
क्लियर है? तो कोलराउश ने क्या बोला कि जो लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी होगी किसी भी इलेक्ट्रोलाइट की, वो उस इलेक्ट्रोलाइट में प्रेजेंट जो आयंस हैं उनकी लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी के सम के क्या होगी, इक्वल होगी, और जितने नंबर ऑफ आयंस आ रहे हैं उनको आप लोगों को लिखना है। लेकिन अगर इक्विवेलेंट लिखना चाहते हो बेटा, इसी का ही, इसी का ही क्या लिखना चाहते हो, इक्विवेलेंट लिमिटिंग मोलर, एक, लिमिटिंग इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी लिखना चाहते हैं, तो वो क्या आ जाएगा, lambda zero E Q M G plus two plus lambda zero E Q C L minus. यहां पर ध्यान रखें, यहां पर आपको नंबर ऑफ आयन से मल्टीप्लाई नहीं करना है। जब लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी लिखना है तो करना है, लिमिटिंग इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी लिखना है तो बेटा नहीं करना है। इसी तरीके से देखो यहाँ पर वीक की अगर आपको निकालनी है तो इसमें कौन कौन से आयन आ रहे हैं बेटा। अब C H three C O H की लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी मुझे निकालनी है तो इसमें आयन है C H three C O minus और एच प्लस आ रहा है ना, तो जो भी सोल्ट में C H three C O minus और एच प्लस मिल जाए उनको तो ऐड कर दो और बाकी को क्या कर दो बेटा, सब्ट्रैक्ट। तो limiting molar conductivity C H three C O H की निकाल सकते हैं। अल्फा निकालना है डिग्री ऑफ डिसोसिएशन तो कैसे आ जाएगा, lambda M upon lambda infinity M. K निकालना है तो यहाँ पर क्या आ जाएगा बेटा, C alpha square upon one minus alpha, ये आप लोग पढ़ चुके हैं। अगर आपको स्पेरिंगली सॉल्युबल सोल्ट की क्या निकालनी है बेटा, सॉल्युबिलिटी निकालनी है, तो उसका फॉर्मूला क्या होता है बेटा, स्पेरिंगली सॉल्युबल सोल्ट के लिए क्या होता है बेटा, जो लैम्बडा एम है और लैम्बडा इन्फिनिटी एम है वो क्या होता है, उसका बराबर होता है। अब लैम्बडा एम और lambda infinity M molar conductivity और लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी दोनों बराबर होती है। अब मोलर कंडक्टिविटी आपको पता है कितना होता है, K into thousand by M, M को क्या लिख दिया मैंने, एस। मोलरिटी या सोल्युबिलिटी एक ही बात है ना। तो यहाँ पर फॉर्मूला बन गया क्या, lambda zero M equal to K into thousand by S. तो यहाँ से अगर मैं सोल्युबिलिटी निकालता हूँ तो वो कितना आ जाएगा बेटा, K into thousand by lambda zero M. तो लास्ट चैप्टर हम लोग यहाँ पर पढ़ रहे हैं बेटा chemical kinetics. तो chemical kinetics की अगर मैं बात करता हूं तो chemical kinetics में देखो मैंने एक रिएक्शन यहाँ पर दी हुई है, इसका अगर आपको रेट लिखना है तो कैसे लिखते हैं, रेट कैसे लिखते हैं बेटा, जो रिएक्टेंट है ना उसकी रेट से पहले तो आता है नेगेटिव और जो प्रोडक्ट है उसकी रेट से पहले क्या आता है बेटा, पॉजिटिव। क्लियर है? तो रेट जो है वो यहाँ पर लिखा हुआ है मैंने, रेट क्या होता है, minus delta R by delta T. Reactant की रेट से पहले क्या आता है बेटा, नेगेटिव, और प्रोडक्ट की रेट से पहले क्या आता है, पॉजिटिव। अब यहाँ पर रिएक्टेंट कौन है बेटा, ए और बी, और प्रोडक्ट कौन है बेटा यहाँ पर, सी और डी। स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट को बेटा डिनोमिनेटर में, डिनोमिनेटर में ले जाएंगे हम लोग, है ना। तो रेट ऑफ रिएक्शन क्या हो जाएगा बताओ, यहाँ पर माइनस ए की रेट लिखनी है तो कितना हो जाएगा, minus one upon A D A by D T बराबर बी की लिखनी है, रिएक्टेंट है ये भी बेटा, तो कितना हो जाएगा minus one upon B D B by D T. मतलब प्रोडक्ट की निकली है तो प्रोडक्ट में क्या आएगा बेटा, प्लस, और जो स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट है उसको डिनोमिनेटर में ले जाओ तो कितना हो जाएगा, plus one upon C D C by D T या फिर plus one upon D D T by D T. तो रिएक्टेंट की रेट से पहले नेगेटिव, प्रोडक्ट की रेट से पहले पॉजिटिव, और जो भी स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट है उसको कहां पर ले जाएंगे बेटा, नीचे।
अगर ए की डिसअपेरेंस की है तो रेट ऑफ रिएक्शन है, अगर rate of disappearance of A लिखना है, डिसअपेरेंस ऑफ ए मतलब ए कम हो रहा है ना, मतलब minus D A by D T पूछा है। Rate of appearance of C लिखना है, अपेयरेंस मतलब बन रहा है तो मतलब plus D C upon D T पूछा है ना। यहाँ पर एवरेज रेट के लिए डेल्टा लगाते हैं और इंस्टेंटेनियस रेट के लिए क्या लगाते हैं बेटा, डी। एवरेज रेट एक टाइम इंटरवल में डिफाइन होती है और इंस्टेंटेनियस रेट होती है वो एक पर्टिकुलर टाइम पर डिफाइन होती है ना। अगर मैं यूनिट की बात करूँ, रेट की यूनिट, तो पूरे चैप्टर में रेट की यूनिट क्या चलनी है बेटा, mole litre inverse second inverse, या फिर क्या आ जाएगा ATM second inverse. Concentration upon time है ना, और कंसंट्रेशन क्या होता है, mole per litre upon time क्या हो गया, सेकंड, तो वो बन गया mole litre inverse second inverse. और अगर प्रेशर है तो प्रेशर के लिए एटीएम हो जाएगी, ATM second inverse. Rate law equation की अगर मैं बात करूँ, एक रिएक्शन मैंने दिया M one A plus M two B क्या बना रहा है पी, तो इसका रेट लॉ इक्वेशन मैंने क्या लिखा है बेटा, आर इक्वल टू के, ए की पावर एक्स, बी की पावर वाई। अब ये जो बेटा एक्स है ना, ये इस एम वन के इक्वल हो भी सकता है और नहीं भी, ये जो वाई है ना ये इस एम टू के इक्वल हो भी सकता है और नहीं भी। जैसे मैंने एक रिएक्शन लिखी H two plus B R two क्या बना रहा है बेटा, टू एच बी आर. तो अगर मुझे इसका रेट लॉ इक्वेशन लिखना है तो किसी भी रिएक्शन को देखकर उसका रेट लॉ इक्वेशन नहीं लिख सकते हैं, ये एक्सपेरिमेंटली निकलता है। तो हमारे हिसाब से ऐसा लग रहा था आर इक्वल टू क्या आएगा, के एच टू की पावर बताओ, यहाँ पर वन है ना स्टोइकियोमेट्रिक ऑप्शन, तो वन आना चाहिए, और बी आर टू की पावर भी कितनी आनी चाहिए बेटा, वन, पर वन नहीं आती, कितनी आती है, हाफ। तो ये एक्चुअली में कहाँ से पता लगता है, एक्सपेरिमेंट से, है ना। तो जो स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट है वो पावर में जाएंगे कि नहीं जाएंगे वो आपको एक्सपेरिमेंट से पता लगेगा। तो जो x है वो एम वन के बराबर हो भी सकता है और नहीं भी, y एम टू के बराबर हो भी सकता है और नहीं भी। इन दोनों को अगर मैं ऐड कर दूं, जो रेट लॉ इक्वेशन में कंसंट्रेशन की पावर जो है उनको अगर मैं ऐड कर दूं बेटा कितना आ जाएगा, तो उसे बोलते हैं order of reaction. Rate law equation में कंसंट्रेशन की पावर को ऐड कर दूं, यहाँ पर x है यहाँ पर y है, तो ऑर्डर कितना आ जाएगा बेटा, x प्लस वाई। जो ऑर्डर होता है बेटा वो एलिमेंट्री और कॉम्प्लेक्स दोनों रिएक्शन के लिए डिफाइन होता है। मॉलिक्यूलरिटी केवल एलिमेंट्री रिएक्शन के लिए डिफाइन होता है, कॉम्प्लेक्स रिएक्शन के लिए डिफाइन नहीं होता है। अगर मान लो कॉम्प्लेक्स के लिए डिफाइन करना पड़ गया, वैसे होता नहीं है, करना पड़ गया तो फिर हम लोग स्लोवेस्ट स्टेप से डिफाइन करेंगे ना। एलिमेंट्री रिएक्शन के लिए ऑर्डर और मॉलिक्यूलरिटी क्या होते हैं बेटा, बराबर होते हैं। और कॉम्प्लेक्स अगर रिएक्शन है तो उसका जो रेट डिटरमाइनिंग स्टेप होगा वो कौन सा होगा बेटा, सबसे स्लोवेस्ट स्टेप होगा। यूनिट ऑफ रेट कांस्टेंट की अगर मैं बात करूं तो मैंने कहा कि यूनिट ऑफ रेट तो पूरा फिक्स रहेगा बेटा पूरे चैप्टर में, कंसंट्रेशन अपॉन टाइम था ना, change in concentration upon time, मतलब मोल, लीटर इनवर्स और सेकंड इनवर्स। लेकिन जो रेट कांस्टेंट है उसकी यूनिट क्या हो सकती है बेटा, चेंज हो सकती है। रेट कांस्टेंट की यूनिट की अगर मैं बात करूं तो के इक्वल टू क्या होता है, मोल की पावर वन माइनस एन, लीटर की पावर एन माइनस वन और सेकंड इनवर्स। अच्छे से याद करें, रेट कांस्टेंट की यूनिट क्या होती है बेटा, मोल की पावर वन माइनस एन, लीटर की पावर एन माइनस वन और सेकंड इनवर्स। प्रेशर की टर्म में है तो प्रेशर की टर्म में क्या आ जाएगा, एटीएम की पावर वन माइनस एन और सेकंड इनवर्स। एन क्या है बेटा, ऑर्डर है।
एन क्या है यहाँ पर? ऑर्डर। अब मान लो आपको जीरो ऑर्डर रिएक्शन की निकालनी है रेट कांस्टेंट की यूनिट, तो एन की वैल्यू जीरो रख दो। फर्स्ट ऑर्डर के लिए निकालना है फर्स्ट रख दो, three by two two order के लिए निकालना है तो एन की वैल्यू थ्री बाई टू रख दो, है ना। अगर मैं जीरो ऑर्डर रिएक्शन की बात करता हूँ, इस पूरे चैप्टर में जीरो ऑर्डर और first order reaction very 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 important, अच्छे से फॉर्मुलाज और रिएक्शन याद करें। जीरो ऑर्डर रिएक्शन की तीन रिएक्शन है बेटा, H two plus C L two, S C L बना रहा है, ये भी जीरो ऑर्डर रिएक्शन है। अमोनिया डिकम्पोज हो रहा है, very very important in the presence of platinum, क्या है बेटा? Zero order reaction. H I decompose हो रहा है in the presence of gold, ये भी कौन सा है बेटा? Zero order reaction. Zero order reaction का जो रेट कांस्टेंट होता है बेटा वो होता है K equal to X by T, K equal to X by T. Half life time कितना होता है बेटा? A by two K, A by two K. Seventy five percent में कितना टाइम लगता है? Three by two T half, और टी हंड्रेड में कितना लगता है बेटा? टू टी हाफ। ये जीरो ऑर्डर रिएक्शन है। फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन की बात करता हूं तो एन टू ओ फाइव का डिकम्पोजिशन फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है, एच टू ओ टू का डिकम्पोजिशन फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है, एच टू ओ टू का डिकम्पोजिशन है ना। इथीन का हाइड्रोजनेशन जो है वो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है, और जितनी भी रेडियो एक्टिव रिएक्शन है बेटा वो भी कैसी होती है? First order. First order reaction का जो के होता है रेट कांस्टेंट, वो कितना होता है? Two point three zero three upon T log A upon A minus X, two point three zero three upon T log A upon A minus X. जो हाफ लाइफ टाइम होता है बेटा वो कितना होता है? Zero point six nine three by K, zero point six nine three by K. Seventy five percent reaction होने कंप्लीट होने में कितना टाइम लगता है बेटा? Two T half. Ninety nine point nine percent complete होने में कितना लगता है बेटा? नाइनटी नाइन नहीं, नाइनटी नाइन पॉइंट नाइन परसेंट है, कितना? टेन टी हाफ लगता है। और हंड्रेड परसेंट रिएक्शन कभी भी कंप्लीट नहीं होती है first order. Pseudo first order reaction की बात करते हैं तो शूडो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन की अगर मैं बात करूं तो बताओ ये रिएक्शन जो लिखी हुई है, सुक्रोज का हम लोग क्या कर रहे हैं बेटा? हाइड्रोलिसिस करा रहे हैं एसिडिक मीडियम में, इन्वर्जन ऑफ केन शुगर भी जिसे हम लोग बोलते हैं। तो यहां पर ऐसा लग रहा है अगर मैं इसका रेट लो इक्वेशन लिखूं तो क्या आ रहा है बेटा? आर इक्वल टू के, ये रिएक्टेंट है, तो C two C twelve H twenty two O eleven की पावर वन और एच टू ओ की पावर भी कितना आने चाहिए था? वन। तो ऐसा लग रहा था ये सेकंड ऑर्डर रिएक्शन है, लेकिन यहाँ पर एच टू ओ किसमें बेटा? एक्सेस में है, और जो भी चीज एक्सेस में है रेट उस पर डिपेंड नहीं करती है, तो एच टू की पावर कितनी आ गई? जीरो। तो इन्वर्जन ऑफ केन शुगर ये रिएक्शन देखने में कौन सी लग रही थी बेटा? सेकंड ऑर्डर पर, एक्चुअली में कौन सी ऑर्डर है ये? फर्स्ट ऑर्डर। तो इसलिए इसे बोलते हैं शूडो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन, जो दिखने में सेकंड ऑर्डर लग रही है लेकिन एक्चुअली में कौन सी है? First order. तो इन्वर्जन ऑफ केन शुगर और एस्टर का हाइड्रोलिसिस, ये दोनों ही कौन सी ऑर्डर रिएक्शन है बेटा? Pseudo first order reaction. Second order reaction की बात करें तो अभी अभी मैंने बताया एच टू ओ टू का डिकम्पोजिशन फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है, लेकिन अगर H two O two decomposition हो रहा है आई माइनस की प्रेजेंस में, आई माइनस की प्रेजेंस में अल्कलाइन मीडियम में, तो वो सेकंड ऑर्डर चला जाता है। कौन सा ऑर्डर चला जाता है बेटा? Second order. और के सी एल ओ थ्री की रिएक्शन अगर मैं एफ ई प्लस टू के साथ करा रहा हूँ, यहाँ पर क्लोरीन प्लस फाइव में, तो एफ ई प्लस टू से किस में चला गया? प्लस थ्री में, और ये प्लस फाइव से किस में चला गया? माइनस वन में, रिडक्शन रिएक्शन हुई। तो के सी एल ओ थ्री की रिएक्शन में F E S O four के साथ करा रहा हूँ एसिडिक मीडियम में, ये भी कौन सा ऑर्डर रिएक्शन है बेटा? Second order reaction. ये सारे एग्जाम्पल बच्चों एनसीईआरटी के हैं तो आपको पता होना चाहिए। फ्रैक्शनल ऑर्डर रिएक्शन की बात करूं तो जो क्लोरोफॉर्म का क्लोरिनेशन हम लोग कर रहे हैं, एक एच कर सी एल लग रहा है, ये कौन सा ऑर्डर रिएक्शन है बेटा, फ्रैक्शनल ऑर्डर। यहाँ पर ऑर्डर अगर मैं निकालता हूँ तो one plus one by two कितना हो रहा है बेटा, थ्री बाई टू। तो बच्चों अगर मैं एंथ ऑर्डर रिएक्शन की बात करूँ तो जो उसका हाफ लाइफ टाइम है बेटा वो किसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, ए की power n minus one, A की power n minus one. Collision theory की अगर मैं बात करता हूं तो कोलिजन थ्योरी क्या कहती है बेटा कि रिएक्टेंट आपस में कोलाइड करेंगे और क्या बनाएंगे बेटा, प्रोडक्ट। और प्रोडक्ट बनाने के लिए कोलिजन जो होनी चाहिए वो इफेक्टिव होनी चाहिए। इफेक्टिव कोलिजन के लिए आपके दो बैरियर क्रॉस होने चाहिए। एक तो जो आपकी एनर्जी है वो थ्रेशोल्ड एनर्जी से ज़्यादा होनी चाहिए, या फिर कह सकते हैं एक्टिवेशन एनर्जी से ज़्यादा होनी चाहिए, और दूसरा ओरिएंटेशन बैरियर को भी क्या करना चाहिए, क्रॉस करना चाहिए। तो यहाँ पर लिखा हुआ है only those collision give rise to chemical change in which molecule acquire energy greater than और equal to threshold energy and colliding molecule should also have proper orientation. तो ये दोनों कंडीशन फुलफिल होंगी तभी रिएक्टेंट क्या बना पाएगा बेटा, प्रोडक्ट। थ्रेशोल्ड एनर्जी किसके बराबर होती है बेटा, activation energy plus average kinetic energy of reactant molecule. जो रेट ऑफ रिएक्शन होता है वो क्या होता है, P Z A B E की power minus E upon R T. तो यहाँ पर जो ई की power minus E upon R T है बेटा वो क्या है बेटा, यहाँ पर बोल्ट्जमैन फैक्टर। ये क्या दे रहा है, which gives fraction of molecule having energy equal to और ग्रेटर देन ई ए। ये वो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल है जिनकी एनर्जी एक्टिवेशन या उससे ज्यादा है, ई की power minus E upon R T है ना। और यहाँ पर जो पी है ना, पी है बेटा प्रोबेबिलिटी फैक्टर या स्टेरिक फैक्टर। ये किसकी प्रोबेबिलिटी बताएगा, जो सही डायरेक्शन से आकर क्या करेंगे बेटा, कोलिजन करेंगे। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें टेम्परेचर कोफिशिएंट की, तो टेम्परेचर कोफिशिएंट क्या होता है बेटा, दो रेट कांस्टेंट का रेशियो होता है जो 10 डिग्री से डिफर करते हैं। दो रेट कांस्टेंट का रेशियो होता है जो किससे डिफर करते हैं, 10 डिग्री से। तो K T plus ten upon K T, और ये ऑलमोस्ट कितना होता है, टू टू थ्री टाइम। तो लगभग 10 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ाने पर जो रेट ऑफ रिएक्शन होती है वो कितना टाइम्स बढ़ जाती है बेटा, टू टू थ्री टाइम्स। जैसे मैंने आपको कहा कि एक रिएक्शन है उसका टेम्परेचर मैंने 10 डिग्री से कितना कर दिया बेटा, 40 डिग्री सेल्सियस कर दिया, 10 डिग्री से 40 डिग्री सेल्सियस कर दिया। तो बताइए रेट कितना टाइम्स बढ़ गई। तो मैंने क्या कहा, हर 10 डिग्री बढ़ने पर कितना हो जाता है बेटा, टू टू थ्री टाइम्स। तो मान लीजिए 10 डिग्री पर रेट कितनी थी बेटा, आर। तो यहां पर अगर आर थी तो 10 डिग्री सेल्सियस पर आर थी तो 20 डिग्री सेल्सियस पर कितनी हो जाएगी बेटा, टू are, मान लो टू टाइम्स बढ़ रही है। 30 डिग्री सेल्सियस पर फिर डबल हो गई, कितनी हो गई, फोर are. 40 degree Celsius पर फिर डबल हो गई, कितनी हो गई बेटा, एट are. तो 10 डिग्री से 40 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ने पर रेट कितने टाइम्स हो गई बेटा, 8 टाइम्स हो गई ना। आरएनएस इक्वेशन क्या होता है बेटा, आरएनएस इक्वेशन होता है के बराबर ए ई की power minus E A upon R T, K बराबर ए ई की power minus E upon R T. A क्या होता है बेटा, ये एक्सपोनेंशियल टर्म से पहले आ रहा है तो इसे बोलते हैं pre exponential factor, pre exponential factor या फ्रीक्वेंसी फैक्टर भी इसे बोला जाता है। के आपको पता है रेट कांस्टेंट होता है, ई आपको पता है एक्टिवेशन एनर्जी होता है ना। यहां पर एक और क्वेश्चन बन सकता है, अगर मैं आपसे कहता हूं if T tends to infinity, अगर टेम्परेचर इन्फिनिटी की तरफ जाएगा तो के और ए क्या हो जाएंगे बेटा, बराबर, यहाँ से देख सकते हैं आप लोग। और अगर मान लो एक्टिवेशन एनर्जी जीरो हो जाती है तो के और ए भी क्या हो जाएंगे, बराबर। हालांकि किसी रिएक्शन की एक्टिवेशन एनर्जी जीरो नहीं होती है, मान लो हो गई तो के और ए क्या हो जाएंगे बेटा, बराबर, है ना। यहाँ पर अगर मैं टी वन टेम्परेचर पर रेट कांस्टेंट के वन लूँ और टी टू टेम्परेचर पर रेट कांस्टेंट के टू लूँ तो एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला बनता है जिससे क्वेश्चन आ सकता है, log K two by K one equal to E A upon two point three zero three R one upon T one minus one upon T two. इस फॉर्मूले को बेटा अच्छे से आप लोग कर कर जाएं। और अगर मैं ग्राफ बनाता हूं बेटा लॉग के और वन बाई टी में, तो नेगेटिव स्लोप के साथ नीचे जा, ये नेगेटिव स्लोप आ रहा है बेटा, और इसका जो स्लोप आ रहा है वो आपको लर्न करना है। लॉग के और वन बाई टी के बीच में जो ग्राफ आता है वो नीचे की तरफ जा रहा है, और जो स्लोप है वो कितना है बेटा, minus E A upon two point three zero three R. अगर लॉग के बीच में है, लॉग टेन बेस है, तो स्लोप है minus E A upon two point three zero three R. और अगर एल एन के है, ई बेस वाला है, तो स्लोप आएगा बेटा minus E A upon R, minus E A upon R. तो ये आप गलती ना करें, लॉग देखे टेन बेस वाला है या फिर ई बेस वाला है। तो बच्चों इस तरीके से आप लोग अपने सारे फॉर्मूले को क्या कर सकते हैं बेटा, रिवाइज कर सकते हैं। होपफुली ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहा होगा। और जब भी एग्जाम दे रहे हो बेटा पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको लगता है कई बार कि क्वेश्चंस कर रहे हैं और सर समझ में नहीं आ रहा है, तो ज़्यादा टाइम देने की ज़रूरत नहीं है, उस क्वेश्चंस को आप लोग सर्कल कर कर छोड़ सकते हैं अगर एक क्वेश्चन पर दो से तीन मिनट लग रहा है, क्योंकि हर क्वेश्चन का बेटा चार नंबर आपको मिलना है। तो ट्राई करें, हमको पेपर के लास्ट तक पहुंचना है। पता लगा लास्ट में सिंपल क्वेश्चंस थे और डिफिकल्ट क्वेश्चन पहले ही थे और उनके चक्कर में लास्ट तक हम लोग पहुंच ही नहीं पाए ना। बिना पैनिक हुए पेपर को अच्छे से सोल्व करें। Best of luck for your exam.